उनका बयान सामने आया उसमें किया रही कि अगलती से इंडिया लाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो ये भी याद रखना होगा प्रधान मंत्री को और सारे नेताओं को प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में मैं एमस्पी लागू करने की बात कर देंगो तुस्टी करन नज़र आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे, काहे ने परिवार वात पे पूले, मुँ बंध हो गया परधान मंतरी जी का, इलेक्षोल बाण पे कौन जवाब देगा, जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्ता चार का, जानते हैं खितना बड़ा भरस्ता अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गड़ बंधन को, प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाज़ पाने था हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आ रही है प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके प對 फिवार प्रनेशाना साथ रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीपी में थे एक बेटी ही राजनीपी में थी इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिल्कुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटियां जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनौ ले रहेंगी इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधानमंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिल्मिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बड़ा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेदी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको कर से परिवार वात पर बयादबाजी तेज हो गई है पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ ग आप कि लालु जी ने उतार दिया जुत बेटी चुना वाल जाती है तभी रासवाग में बेश में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता उसकती है पानी इस बर्त तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया है कि परधान मंतरी को भी आकर के बार बार तेजस्वी को लाजु परिवार को घिरना परे तो लगतार परिवार वात के बारे में वो बोखे रहे हैं और पहली चुनावी जंदसभा का शुरुवाती वो परिवारवात के उमिद्वार से कर दें, जो कि उनके उमिद्वार हैं, तो आप देख सकते हैं उनके कर्थनी और कर्दी में कितना भारी अंति हैं, और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से, जिसका जिकर कहते हैं कि परिवार वाद बहुत बढ़ा देख सबसे जादा ठीके उनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्शन लने पर कोई आपत्ति उठाई कि परिवार वाद का मतलब है पार्ठी परिवार के लिए है, पार्ठी का नेता परिवार का होगा, पिता हटेंगे तो पत्नी करना निधी हुए स्टालिंग देश्न कई जब पर और हमारे इंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले थांतरीजी में पैदा हुए आज देश करें नेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे प्रधान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे इंडिया गटमधन है ती सिलाख रोजगर दे रहा है उसमें उनको तुस्टी कररन दिखरा है टिसानों की आये ने की हम बात करहें हमें मेंं-स भी लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजह रहा है अज बैटे के लिए वोट मंगने गये थे if you還 not परिवारवाद पे बूले हैं अगर देश की जंता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गडबंदन को प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाजपाने था हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आनी हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लड़ाई छ्री हुई है प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरी परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनिती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना विस्ताद रहें रोहेत सिधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जन्ता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वाद किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नज़र आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नज़र आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भार्ती है जो पाठली पुत अब चुटर से ही चुनावी लड़ रही है उनकी बैन रोनी अचारी भी चुनावी राज्मिति में इस पार एंट्री कर रही है वो सार narratives से इस मैदान में हैं इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालुयादों कि एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवा में तो इस देश में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक वाई फ्रोड अच्या पोलेगा सब फेकू सब है पानी इस बर्त तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया है कि परधान मंतरी को भी आकर के बार बार तेजस्वी को लाजू परिवार को गिरना विए नपरशार में आरे हैं तो लगतार परिवार बारे में वो बोलते रहें और प्राइली चुनावी जंसभा कर शुरुवाती वो परिवारवात के उमिद्वार से कर ले जो कि उनके उमिद्वार है तो आप देख सकते हैं उनके कर्थनी और कर्थनी में कितना भारी अंत्य है और इस बार लगतार जो है एंडी एक खेमे से के जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बढ़ा है सबसे जाधा ठीकर दिये जाना नहीं कभी किसी के बेटा के या बेटी के यॉटिन अन्हे पर कि आपत्री उछाई ह। परिवारवात का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुख्यमंत्री या बेटा बनेंगे मुख्यमंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़ापर है क पर्णा लिधी हुए इस्टालिंग देश में कई ज़ता है और हमारे इंपे नरेंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले ख्यान तरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेन में होंगे प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है पिसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंगो तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे काहिने परिवारवाद पे पूले वह बंध हो गया प्रधान मंतिरी जी का इलेक्षोल बांट पे कौन जवाब देगा जब आते हो हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा च उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंतिरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतिरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरा आरी हाला कि बेहार में आपको बत कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तौर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेट सीधे तौर पर मिसा भारती बहुत ही घुसे वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अलपिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस बार फिर से लोग सभा चुनाव लड़ेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वा कि सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वाद को बरा मुद्दा बना है इस बार भी पाइतिल पुत्र से ही चनावो लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चनावी राजमिती में इस पार entry कर रही है वह सारश से मैदान में है यह से लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालू-यादो कि एक और बेटी के चनावी मैदान में उत्द्रने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है। लालु जी ने उतार दिया। दूसरी बेटी चुना हार जाती है तबी राजसवा में। तो इस बेस में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे। तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हो सकती है। कि क्या करते थे फर्जी दिग्री वाले क्या करते थे कितना केस हुआ है फ्रॉड है क्या को लेगा सब फेकू सब है। पानी इस बर्त तेजसवी को लाजु परिवार को घृणा करते थे तो लगताहर सबी सब्सक्राइब में तो पहले चुनावी जंसभा के शुरृती वह परिवार वाद के उमिदवा से जो कि उनके उमिद्वार हैं तो आप देख सकते हैं उनके कर्दनी और कर्दी में कितना भारी अंति है और इस बार लगतार जो है एंडी एक खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके दिये जा रहा है उनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन रने पर कोई अपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़ाद पर है करणा निधी रेस टाले में देश में कई ज़ाद पर है और हमारे इंपें मरेंद मोदी यह एक चाय बनारे वाले ध्यां तरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह देश परिवारवा से चुड़ रहा है राजसवा सामसद और राजजेडी सुप्रीमो मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे काहिने परिवार वाद पर बोले है वह बंध हो गया प्रधान मंतिरी जी का इलेक्षोल बान पर कौन जवाब देगा जब आते हूँ हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्ट उनका विवादित बयान मिस्सा ने कहा कि घलती से अगर इंडिया अलाइन्स को जन्यता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधार मंतरी जेल में होंगे नस्य प्रधार मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुए नज़रारी हैं हल GitHub में आनके प्रिवार अचारे भी राजनिती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे हैं रोहे सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवारवाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी पर घोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस बार फिर से लोग सबाचनाव लड़ेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवा है कि परिवारवाद को किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मिसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोदी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गठमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तोर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परि इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालुयादो की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गए पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रास्वाब है तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक पानी प्रदान मंत्री को भी आकर के बार अबार तो प्रचार में आरे हैं तो जबतार परिवारवाद के बारे में वह बोलते रहीं है और पहली चुनावी जन्सभा का शुरुवाती वो परिवारवाद के उमिद्वार से करते हैं, जो कि उनके उमिद्वार हैं, आप देख सकते हैं, उनके करतनी और कर्दी में कितना भारी अंती हैं, और इस बार लगतार जो है एंडी एक खेमे से, जिसका जिकर कहते हैं कि पर परिवारवाद का मतलब है, पार्टी परिवार के लिए है, पार्टी का नेता परिवार का होगा, पिता हटेंगे तो पत्नी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री, और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं, इसे कहते हैं, और यह कही पर है करना लिधी है रेस्टालिंग है देश में कई यह दो पर है और हमारे इंद मोदी ये चाय बनारे वाले खान दरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह देश परिवारवा से चुड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेन में होंगे प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टि करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में एमस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्टि करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे काहें ने परिवार वात पे पूल ले प्रधान मंतरी जी का इलेक्षोल बान पर कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा चार है अगर परस्टा सबा सांसद आरजेडी सुप्रीम लालु प्रसाद यादो की बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइन्स को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंतरी जेल में ह एक बेटी ही राजनिती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचार भी राजनिती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादो हो गया मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंतरियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतरी जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंतरी मोधी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबर जोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वातों किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नज़र आ होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नज़र आ रही है क्योंकि लगतार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नज़र आ रही है ठीके रोहे ज़रा रहें आप साथ ये वही मिशा भारति हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस भार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बेहन रोणी अचारी भी चनावीर राजविलती में इ अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बनाते हैं दूसरा बेटा हरे राम हरे राम प्रिश्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गे है सीधे चनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लोडाने के लिए लालु जी ने उतार दिया बिश्री बेटी चुना हार जाती है तब यह देश में लालु जी जिसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हो सकती है। पानी इस बरत तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया है कि परधान मंत्री को भी आ करके बार बार तेजस्वी को लाजु परिवार को गिरना पर रहे हैं तो लगतार परिवार वात के बारे में वो बोजने रहे हैं और पहली चुनावी जन्दसभा कर शुरुवाती वो परिवार वात के उमिद्वार से कर देए जो कि उनके उमिद्वार हैं तो आप देख सकते हैं उनके कर्थनी और कर्दी में कितना भारी अंत्री और इस बार लगतार जो है एंडी ए खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परि कर्वार वात का मतलम है पार्यवार के लिए कि पार्टी का नेता परिवार का होगा डियर पिता हटेंगे टो पतनी बड़ेकी मुक्ष मंत्री को बेटा बने का मुक्ष मंत्री है और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है करणा निधी ख्रेस डाले में देश में कई ज़दा पर है और हमारे इंपें नरिंद मोदी यह चाय बनारे वाले ख्यान तरीजी में पैदा हुए आज देश करण डेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है कि याद रखना होगा प्रधान मंत्री को और सारे नेताओं को प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करण दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंगो तुस्टी करण नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे पाहे ने परिवार वाद पर बूले है वह बंध हो गया प्रधान मंत्री जी का इलेक्षोल बान पर कौन जवाब देगा जब आते हो हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा द्यादो की बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये राजनिती में ट्री कर रही है जिसको परिवार वागत सीधे तोर पर बीजे पी जोड कर देख रही है और तेजिसवी याद वह गया मिसाभारती हो गयी सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भिसाद रहे हैं रोहेट सिंग उमाई से तमाई से योगी इस वक्त जुड़ चुके हैं, रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में यह कह रही हैं कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे? जी बिलकुल अलपिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबर जोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वाद किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रह आ रही है क्योंकि लगतार बीजेपी के तरफ से परिवार वाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली हो रही है लालुयादों की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वाद पर बयाद बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रासवाब है तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीब पाई फ्रोड है या पोले जब खेकू सब है पानी इस पर तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया थि परद्धान मंत्री को भी आ करके बारबार से को लाजु परिवार को घरना को प्रशार्वार को लगतार परिवारवाद के बारे में वो बोलते रहे हैं और पहली चुनाओ जन्दसभा का शुरुवाती वो परिवारवात के उमीद्वार से कर ले जो कि उनके उमीद्वार है तो आप देख सकते हैं उनके कफनी और कर्दी में कितना भारी अंति और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवात बहुत बुड़ा है सबसे ज्यादा ठीके उनके कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन अन्ने पर खुए अपत्ति उठाई है कि के परिवारवात का मतलब है पाठी परिवार के लिए है पाठी का नेता परिवार का होगा फिता हटेंगे तो पत्नी बढ़े की मुख्यमंतरी या बेटा बनेगा मुख्यमंतरी अरं ब análों की फोजग बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़दापर है करणवा निधी ख्रेस टाले में देश में कई ज़दापर है और हमारे इंद मोदी यह चाय बनारे वाले खान दरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह देश परिवारवा से चिर रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेन में होंगे प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्ति करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में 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 स्थी लागू करने की बात कर देंगो तुस्ति करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गये थे, काही ने परिवारवाद पे बूले, मुँ बंध हो गया परधान मंतरी जी का, इलेक्षोल बाण पे कौन जवाब देगा, जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का, जानते हैं खितना बड़ा पानेता हैं जेल के अंदर बंदो, तो राजब सवा सांसद, आरज़ेडी सुप्रीमो लालु के साद यादो के बेटी, मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम पुरे परिवार पर निशाना साद रहे हैं, कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे, एक बेटी ही राजनीती में थी, लेकिन अब उनकी एक और बेटी, रोहनी अचार ये भी राजनीती में एंट्रे कर रहे हैं, जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी वाका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तक्रार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आरजेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मीसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेदी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही इंट्री कर रही हैं वो सारण से मैदान में हैं इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालुयादों की एक और बेटी की चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान-बाजी तेज हो गई है पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे चंता का खल्यान तो दूर-दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तब भी रासवा बेशेश में लालू जी से नियता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंटा नहीं हो सकती है परिवार की चिंटा हो सब है किशी वाले कि कितना केस हुआ है पानी प्राइब कि प्रज़ाम को लाजू परिवार को घिरना परुटार के बारे में वह बोतें पहली चुनावी जंद्सभा का शुरुवाती वो परिवार बात की उमिद्वार से करते हैं, जो कि उनके उमिद्वार हैं आप देख सकते हैं उनके कंफनी और कर्दी में कितना भारी अंतनी हैं और इसब लगतार जो है NDA खेमे से इसका जिक्र कहते हैं कि परिवार बहुत ब परिवारवात का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्नी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है कर पैदा हुए यह देश परिवार्वा से चिर रहा है राजसवा सांसद और आरजेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादत बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंदिया अलाइंस को जर्णता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समय सारे नेता जेल में प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे काहिने परिवारवाद पे पूल ले बंध हो गया प्रदान मंतिरी जी का इलेक्ष्ण बांट पर कौन जवाब देगा जब आते हो हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा च उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रदान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रदान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आरी हाला कि बिहार में आपको बता अचारे भी राजनिती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भिसाद रहे है रोहेत सीधे तोर पर मिस परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वाद को किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नज़र आ रही है जब मिसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री उद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस मक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बेहन रोणी अचारी भी चनावी राजविती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारण से इस मैदान में है इसे लेकर जबरद सियासत हो रही है लालुयादो की एक और बेटी की चनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयादबाजी तेज हो गई है पानी दोने वाले को अपने बेटा क्यूंकि उनका बेटा था तो बिहार का मंत्री बना दे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृस्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुना हार जाती है तब भी रासवाव तो इस देश में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हो सकती है परिवारवाद के बारे में वो बोलते रहे हैं और पहली चुनावी जंसभा के शुरुवाती वो परिवारवाद के उमिद्वार से करते हैं जो कि उनके उमिद्वार हैं तो आप देख सकते हैं उनके खत्नी और कर्दी में कितना भारी अंतर है और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बड़ा है सबसे ज्यादा ठीके दिये जा रहा है उनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन रने पर कोई आपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं परिवार और यह कई ज़गा पर है कर्णा निधी ख्रेस टालिंग देश में कई और हमारे इंपे नरेंद मोदी ये चाय बनारे वाले ख्रेवी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह देश परिवार्वा से चिर रहा है मिसा भार्ती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भार्ती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे तो उनका बयान सामने आए उसमें कह रही कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो ये भी याद रखना होगा प्रदान मंतिरी को और सारे नेताओं को प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गटबंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टिकरन दिखारा है किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में एमस्पी लागू करने की बात कर देंगो तुस्टिकरन नजर आ रहा है आज बैटे के लिए वोट मंगने गये थे, कहीने परिवारवाद पे बूले, वो बंध हो गया परधान मंतरी जी का, इलेक्ष्वल बाण पे कौन जवाब देगा, जब आते हैं हो हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का, जानते हैं खितना बड़ा पानेता हैं जेल के अंदर बंदो, तो राजब सवा सांसद, आरज़ेडी सुप्रीमो लालु परसाद यादो की बेटी, मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम स प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिल्कुल अलपिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालु परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालु परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाच उनौल लेंगे इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधानमंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे अर्पिता ठीके रोहिजरा रही आप साथ ये वही मिसा भारती हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बेहन रोणी अचारी भी चनावी राजमिती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारव से मैदान में हैं इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालू यादो की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बनाते हैं दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हर जाती है तबी रासवाब है तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंटा नहीं हो सकती है परिवार की चिंटा है क्या करते थे फर्जी वाले क्या करते थे कितना केश हुआई फ्रॉड जया पोले कैसा फेकू सब है आप आंड़ वर्ते जस्मी ने ऐसा पानी पिलाया ली परधान मंतरी को भी आकर के बारबार तेस्वी को लाजू तो लगतार परिवारवाद के बारे में वो बोलते रहे हैं और पहली चुनावी जंसभा कर शुरुवाती वो परिवारवाद के उमिद्वार से कर रहे हैं जो कि उनके उमिद्वार हैं आप देख सकते हैं उनके कर्थनी और कर्थी में कितना भारी अंतर और इस बार लगतार जो है NDA खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बढ़ा है सबसे ज़्यादा ठीके दिये जा रहा है उन्हें कभी किसी के बेटा के या बेटी के एलेक्शन लने पर कोई आपत्ति उठाई परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पर्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्ती बढ़ेंगे मुख्यमंतरी या बेटा बने का मुख्यमंतरी और बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़गपर है करनवा निधी क्रेस डाले इसमें कई जगपर है और हमारे इंध नर परिवारवा से चिड़ रहा है याद रखना होगा प्रधानमंत्री को और सारे नेताओं को प्रधानमंत्री समें सारे नेता जेल में हूँगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंगों तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे काहें ने परिवार वाद पे पूले हैं वह बंद हो गया पर्धान मंतरी जी का इलेक्षोल बान पे कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा आजात अकि बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थी उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया लाइंस को जटनता ने मौकाट दिया और हमसक्ता में आये तो प्रधार मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरारी है हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवार वाद पर लड़ाई च्री हुई है प्रधान मंत्री सीधे तोर पर लालू और उनके पुरे परिवार पनिशाना साध रहे हैं कि पह अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधानमंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष में देखिए तो लालू परिवार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधानमंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनाओ लेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वात किस तर करकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेदी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पा पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम प्रिश्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया जुसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रासवा में तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबो के चिन्ता नहीं हो सकती है परिवार की चिन्ता है है कि तो ही कि क्या करते थे फर्जी वाले किया करते थे पांवी जंद्सभा कर शुरवाति वह परिवार वात के उमीद्वार से जो कि उनके उमीद्वार आप देख सकते हैं उनके कर्फनी और कर्फनी में कितना भारी अंतर और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से सबसे जादा और बेटा के या बेटी के लेक्षिन रन पर भगजक का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्नी बढ़ेंगे मुख्यमंत्री या बेटा बनेगा मुख्यमंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई जदापर है करन्वा निधी हुए स्टालिंग देश में कई जदाप और हमारे इंपें नरेंद मोदी जी एक चाय बनाने वाले ख्यान गरीजी में पैदा हुए आज देश करनेता हुए यह देश परिवार्वा से चिड़ रहा है मिसा भार्ती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भार्ती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेन में होंगे प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में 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 एमस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे काहें ने परिवार वात पे पूल लें बंध हो गया प्रधान मंतरी जी का इलेक्षोल बान पर कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा भरस्टा च बेटी मिसा भारती जिनको आफ सुन रहे थे उनका ये विवाधित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनटरा ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधार मंतरी जेल में होंगे ना सर्थ प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कह राजनिती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनिती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजस्वी यादव हो गए अमिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरका पर निशाना भी साथ रहे हैं रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वातों किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मीसा भा रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना दे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृस्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगा पू से चुनाओ लडाने के लिए लालु जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रासवाव में तो इस देश में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हुआ है कि क्या करते थे फरजी सब्कत्राइब करने कूट है और जिलनसफा कर दोए जोlles नों के उमीदवार को कि आप देख सकते हैं उनके करतनी नि रहें परिवारवाद के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्नी बढ़ेंगे परिवारवा से चड़ रहा है राज्यसाबा सामसद और आरज्यडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंत्री समय सारे नेता जेल में होगे प्रदान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है प्रदान मंत्री से लेकर के जितने भी भाजपाने था है जेल के अंदर बंदो प्रदान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहते हुई नजर आ नहीं हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लड़ाई ठ्ष्री हुई है प्रदान मंत्री सीधे तौर पर लालू और उनके पुरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनके एक और बेटी रोणी अचार भी राजनीती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तौर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गए इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साध रहे है रोहेट सीधे तौर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचुनाओ ले रहेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पुलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वात तो किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मिसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंतरी नरेंद मोधी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंतरी समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवाब है तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक डिएबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता है फैसीवा儿 की इस फ्रॉड़ इसा पानी पिलाया है पर दान मंत्री को भी आर सिपरी ने बहूरे को परिवारवाद के उमिदवार से करने जो कि उनके उमीदवार है तो आप देख सकते हैं उनके कतनी और करदी में कितना भारी आंते, और इस बार लगतार जो है NDA खेमे से कि उसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है, सबसे ज्यादा ठीके बिक्षा नहीं कि अपनि उठाई जो परिवार्वात का मतलब है पाटी परिवार के लिए है कि पाटी का नेता परिवार का होगा पिता हटेएंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने मुक्षमंत्री चैक कि अरब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे है इसे कहते हैं और यह कई ज़गा पर है करनवा निधी ख्वेस टाले में देश में कई ज़गा पर है और हमारे उपें नरेंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले खान दरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह देश परिवारवा से चिर रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेन में होंगे प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गये थे आहे ने परिवार वाद पे पूले बंद हो गया पर्धान मंतरी जी का इलेक्षाल पान पर कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा चार है अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गड़ बंदन को प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाज़ पाने था हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आ नहीं हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवार वाद पर लड़ाई क्ष्री हुई है प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरी परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनीती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेत सिंग आमाई से तमाई से होगी इस वक्त जुड़ चुके हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जंता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थुरा व्यापक परिपेक्ष में देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनौल लेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वातु किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मीसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंतरी नरेंद मोदी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटबंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंतरी समें तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तोर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो चुनावी राजविती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारव से मैदान में हैं इसे लेकर जबरदस सियासत हो रही है लालुयादों की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेस हो गए है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रास्वाब तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों क कि चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता है कि क्या करते थे फर्जी दिग्री वाले क्या करते थे कितना केश हुआ है फ्रॉड है क्या पोले का सब फेकू सब है पानी इस वर्त तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया है कि परधान मंत्री को भी आ करके बार बार तेजस्व करवा कहा शुरुद थी वह परिवारवाद के उमिद्वार उमिद्वार को आप अद्यत में खटनी है कि तना भारी अन्किति और ऐसं और इस बार लगतार एंडी कि में सबसे ज्याता खत ऑप She Network किनके घटा के या बेटी लेक्ष्टों से KPोफ जो कि परिवारवात का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है को पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई यदा पर है करणवा निधी हुए स्टालिंग देश में कई यदा पर है और हमारे इंद मोदी जी एक चाय बनारे सब्सक्राइब करेंगे में पैदा हुए आज देश परिवार्वा से चड़ रहा है राजसाबा सांसद और आजएडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंडिया अलाइंस को जर्यता ने मौका दे दिया तो प्रदान्मंतरी समेश सारे नेता जेल में होंगे उनका बयान सामने आए उसमें कहारी है गलती से इंडिया अलाइंस को जर्यता ने मौका दे दिया तो ये भी याद रखना होगा प्रदान्मंतरी को और सारे नेताओं प्रधान मंतरी समय सारे नेता जेल में होंगे अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंदन को प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाजपाने था हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आ नहीं हाला कि बेहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लड़ाई ठ्ष्री हुई है प्रधान मंतरी सीधे तौर पर लालू और उनके पूरे परिवार पर निशाना साथ रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनिती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भ इस साथ रहे रोहेत सिधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वा तो किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नज़र आ होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नज़र आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नज़र आ रही ह है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चनावी राजमिती इस पार एंट्री कर रही है वो सारव से मैदान में हैं इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालुयादों कि एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवाब है तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक चुनाव परचार परिवारवाद के बारे में वह बोलते रहे हैं और पहली चुनावी जन्तसभा के शुरुदार जो कि उनके उमिदवार है तो आप देख सकते हैं उनके कर्णी और कर्णी में कितना भारी अंतर और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे जादा ठीक है उनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के एलेक्शन लने पर कोई आपत्त परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री है और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कही ज़ज़ और हमारे उपे नरेंद मोदी ये चाय बनारे वाले थान तरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए ये देश परिवार्वा से चिड़ रहा है राज्यसाबा सामसद और आरजेडी सुप्रीमो मिसा भारती ने एक विवादत बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतरी समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है, 30 लाख रोजगार दे रहा है, उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है, किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हैं, हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है, आज बैटे के लिए वोट मंगने गए थे, कहें ने परिवारवाद पे बूले, मुबंध हो गया परधान मंतरी जी का, इलेक्षोल बाण पे कौन जवाब देगा, जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का, जानते हैं खितना बड़ा भरस्टा चार हैं, अगर देश की जंता ने कहीं हम प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाज़ पानेता हैं, जेल के अंदर बंदो, तो राज़र सवा सांसद, आरज़री सुप्रीम लाली प्रसाद यादो की बेटी, मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंड प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरी परिवार पर निशाना साद रहे हैं, कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे, एक बेटी ही राजनीती में थी, लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोहनी अचारे भी राजनीती में ट्रे कर रहे हैं, जिसको परिव परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाथ को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबा चुनाव ले रहेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पुलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार कि सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं ने कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेदी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता ठीके रोहे जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवाब है तो इस बेस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक वकानर दूसरी म्रू दुवडरिक प्रशार जारे तो लगतार परिवार्वाथ के बारे में वह बूते रहें वो पहली चुनावीante can शुरवात हम कर देहां जो के उमिद्वार है तो आप देख सकते हैं उनके कपनी और कर्दी में कितना भारी अंतर है और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे जादा ठीके दिये जा रहा है कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्शन रने पर कोई आपत्य उठाई है परिवारवात का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और अब कि फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है करना निधी हुए स्टालिंग है देश में कई ज़दा पर है और हमारे इंद मोदी यह चाय बनारे वाले कहां तरीजी में पैदा हुए आज देश करण डेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रह प्रधान मंत्री को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करण दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंगो तुस्टी करण नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे काहिने परिवारवाद पे पूले पूले बंध हो गया प्रधान मंत्री जी का इलेक्ष्ण बांट पर कौन जवाब देगा जब आते हैं वह हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा प मिसा भारती हैं जनको आफ सुन रहे थे उनका यह विवादित भयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर और अलाइंस को जट्सा ने मौका दिया और हम सप्ता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नस्वर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हूँ नजरारी है हाला कि बेहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लडाई ठी हुई है प्रधान मंत्री सीधे तौर पर लालू और उनके पुरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं पहले उनके बेटे ही राजनीटी में थे, एक बेटी ही राजनीटी में थी, लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचार है भी राजनीती में अट्रे कर रहे हैं, जिसको परिवार वाक्स सीधे तौर पर BJP जोड कर देख रही हैं और तेजस्वी याद हो गया देरी भार प्रधानमंत्री जेल में होंगे बिल्कुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तक्रार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधानमंत्री मोदी हो या फिर बी जो है रोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वातों किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नज जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त न रही है वो सारण से इस मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालुयादों की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बनाते है दूसरा बेटा हरे राम हरे राम क्रिश्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवा में तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीब आई फ्रॉड है क्या पोले का सब फेकू सब है पानी इस बर्त तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया है कि परधान मंत्री को भी आकर के बारबार तेजस्वी को लाजू परिवार को घिरना पर तो लगतार परिवार वाद के बारे में वह बोलते रहे हैं और पहली चुनावी जन्तसभा के शुरुवाती वह परिवार वात के उमीद्वार से कर तो जो कि उनके उमिद्वार है आप देख सकते उनके करफनी और करदी में कितना भारी अंत्ति और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से इसका जिक्र कहते तेटे कि परिवार वाद बहुत बढ़ा है सबसुर्ria में ने कभी किशी के बेटा के या बेटी के अले पर प्रोय आपत्य उठाई है परिवार्वात का मतलम है पार्टी परिवार के लिए है कि काँ लेता परिवार का होगा है पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बनेगा मुक्षमंत्री और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दापर हैं करना निधी ख्रेस टालें देश में कई ज़दापर हैं और हमारे उपें नरेंद मोदी ये चाय बनारे वाले ख्रेजी में पैदा हुए आज देश करनेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जणता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में एमस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है अज बैटे के लिए वोट मंगने गए थे परिवार वाद पे बूल ले बंध हो गया परधान मंतरी जी का इलेक्ष्व बांट पर कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा चार है मिसा भारती जिनको आफ सुन रहे थो उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि घलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंतरी जेल में वोंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नज राजनिती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे हैं रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचुनाओ ले रहेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पुलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वात तो किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मिसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंतरी नरेंद मोधी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंतरी समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम क्रिश्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवाब है तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक पानी पिलाज को आप बारबार तसका नाजी तो लगतार परिवार वाद के बारे में वह जो बूते रहें तो पहली चुनावी जनसभा के शुरुडवाती वह परिवार के उमिद्वार से करता है जो कि उनके उमीद्वार तो आप देख सकते हैं उनके खत्नी और कर्दी में कितना भारी अंतर और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज्यादा ठीके दिये जा रहा है उनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्शन रने पर कोई आपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्नी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री है और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर हैं कर्णा निधी ख्रेस्टालिंग देश में कई ज़दा पर और हमारे उपें नरेंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले थांदरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे काहिने परिवारवाद पे पूल लें उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रदान मन्तरी सारे नेता जेल में होंगे, यह बात कहती हुई नजरारी है. हाला कि बिहार में आपको बता दे, परिवारवाद पर लडाई छड़ी हुई है. प्रदान मन्तरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं, कि पहले उनके बेटे ही राजनिती में थे, एक बेटी ही राजनिती में थी, लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनिती में एंट्रे कर रही है, जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है, और तेजिस्वी यादव हो गए, या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना विस्ताद रहे रोहेत सिंग ओमाई से तमाई सयोगी इस वक्त चुड़ चुके हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है फिर बीजेपी परिवारवात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप घोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटियां जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनौ लड़ेंगी प्रधान मंत्री नरेंद मोधी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है ठीके रोहिज़र रही है आप साथ ये वही मिशा भारती है जो पाथली पुत्र से चनाव लट चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करने पड़ा है इस बार भी पाथली पुत्र से ही चनाव वो लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चुनावी राजविती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारव से इस मैदान में हैं इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालो यादो की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयाद बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्यूंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना दे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम प्रिश्णा करता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालु जी ने उतार दिया जुसरी बेटी चुनाव आर जाती है तंबी रासवा तो इस बेस में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता उनक्ट सब यह सब आप परिवार वाद के उमिद्वार से कर लें। जो कि उनके उमिद्वार है। तो आप देख सकते हैं उनके कर्फनी और कर्फनी में कितना भारी अंतर और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके दिये जा रहा है उनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्शन रने पर कोई आपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़गा पर है करणा लिधी हुए स्टालिंग देश में कई ज़गा पर है और हमारे इंपे नरेंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले कहां तरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है, 30 लाख रोजगार दे रहा है, उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है, किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हैं, हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नज़र आ रहा है, आज बैटे के लिए वोट मंगने गए थे काहिने परिवारवाद पे बूले, मुबंध हो गया परधान मंतरी जी का, इलेक्षोल बाण पे कौन जवाब देगा, जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का, जानते हैं खितना बड़ा भरस्टा चार हैं, अगर देश की जंता ने कहीं हमे आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिस्सा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए, तो प्रधान मंतरी जेल में होंगे, नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे, ये बात कहती हुई नजर आरी, हाला अब उनकी एक और बेटी, रोणी अचारे भी राजनिती में ट्रे कर रही है, जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है, और तेजिस्वी यादव हो गए, या मिस्सा भारती हो गई, इस सब प्रधान मंतरीों के इन सरकार पर निशाना भिसा रहे, रोहेत सिधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है, कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया, तो प्रधान मंतरी जेल में होंगे, जी बिलकुल अलपिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष में देखिए, तो लालू परिवार और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बीच में जो है, वो तकरार बढ़ती जा रही है, कोकि लगातार प्रधान मंतरी मोदी हों या फिर बीजेपी, परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है, और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीक से जो है, वो बढ़ावा दिया जा रहा है, आर जेडी में, और इसी को लेकर ऐसा लगता है, वो तिलमिलाहट जो है, वो साफ नजर आ रही है, जब मिसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी पर ही हमला बोल दिया, और कहा कि अगर गलती से आया जा रहा है, और इसी कारण से आर जेडी भी जो है, वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है, अर पिता, ठीके, रोहित जरा रही है आप साथ, ये वही मिसा भारती हैं, जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी, दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है, उनकी बहन रोणी अचारी भी चनावी राजमिती में इस पार एंट्री कर रही है, वो सारण से इस मैदान में है, इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है, लालु यादो की एक और बेटी की चनावी मैदान में उतर से परिवारवाद पर बयादबाजी तेज हो गई है, पानी डोने वाले को अपने बेटा, क्योंकि उनका बेटा था, तो बिहार का उत्मुक मंतरी बना दे, दूसरा बेटा हरे राम, हरे राम कृष्णा करता है, उसको भी मंतरी बना दिया, अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है, सीधे, जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है, लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया, दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है, तब भी रासवाब, तो इस बेस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे, तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है, परिवार की चिंता हो सकती है, परिवार की चिंता हो सकती है, परिवार की क्या करते थे, कितना केस हुआ है, फ्रॉड है, क्या को लेका है, सब फेकू सब है, पानी इस बर्त तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया है और पहली चुनावी जंदसभा कर शुरुवाती वो परिवारवात के उमिद्वार से कर ले हैं, जो कि उनके उमिद्वार हैं, आप देख सकते हैं, उनके कर्दनी और कर्दी में कितना भारी अंति हैं, और इस बार लगतार जो है एंडी ए खेमे से, जिसका जिकर कहते हैं कि कि परिवारवाद बहुत बुड़ा को सबसे जाधा शिकर भी किसी के बेटा के या बेटी के एलेक्षिन अन्ने पर कोई हापत्य उठाई है, परिवार बात का मतलम है पार्टी परिवार के लिए है, पार्टी का नेता परिवार का होगा, पिता हटेंगे तो पत्दी का अपमुक्त मंत्री है और बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है करणा निधी हुआ स्टालिंग है देश में कई ज़दा पर है और हमारे इंद मोदी यह चाय बनारे वाले ख्यान करीजी में पैदा हुए आज देश परिवारवा से किर रहा है प्रधानमंत्री को और सारे नेताओं को प्रधानमंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार देरा है उसमें उनको तुस्टी करण दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में एमस्पी लागू करने की बात कर देंगो तो उस्ती करन नजर आ रहा है आज बैटे के लिए वोट मंगने गए थे पाहे ने परिवारवाद पे बूले है वो बंध हो गया प्रधान मंत्री जी का इलेक्षोल बांट प आज़ तो राज़र सवा सांसद आरज़ेडी सुप्रीमो लालु पसाद यादो की बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंत् सीधे तोर पर लालु और उनके पुरे परिवार पर निशाना साद रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनीती में ट्रे कर रही हैं जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहित सिंग ओमाई से तमाई सयोगी इस वक्त चुड़ चुड़ चुके हैं रोहित सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुसे वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अलपिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जब जोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वातों किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो स अखलाहट साफ तोर पर नजर आ रही है क्योंकि लगतार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मि मैदान में हैं इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालुयादों की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयाद बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना दे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रासवाब है तो इस बेस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीब पाई फ्रॉड है क्या फोलेगा सब्पेकू सब है पानी इस वर्थ तेजस्वी ने इसा पानी पिलाया है ति परधान मंत्री को भी आ करके बार बार जाजू परिवार को गेर्ना करें जो कि उनके उमीदवार है वाप देख सकते हैं उनके कथनी और कर्दी में कितना भारी और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके दिये जा रहा हुआ उन्हें कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन अन्ने पर खुए आपत्ति उठाई है कि परिवार वाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है तो पार्टी का नेटा परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्ति बढ़े की मुक्षमंत्री या बेटा मुक्षमंत्री और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दापर है करना निधी ख्रेस टाले में देश में कई ज़दापर है और हमारे इंद मोदी यह चाय बनारे वाले खान तरीजी में पैदा हुए आज देश करण डेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में एमस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे काहें ने परिवार वात पे पूल ले बंध हो गया प्रधान मंतिरी जी का इलेक्षोल बान पे कौन जवाब देगा जब आते हूँ हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा जादों के बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे उनका ये विवाधित बयान मिसा ने कहा कि घलती से अगर इंडिया अलाइनस को जनता ने मौका दिया और हम सप्ता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसल प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये केती हुई नजरा आ विए श्री एक पर रधान मंत्रिस सीधे तओर अपर लालम साद रहे है उनके बेटी ही राजनिती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोह्री अचारे भी राजनिती में एंट्री कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेत सिंग आमाय से तमाय से होगी इस वक्त जुड़ चुके हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष में देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनौल लेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वातु किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मीसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंतरी नरेंद मोदी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटबंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंतरी समें तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है व एन्टरी कर रही है वो और से इस मैदान में हैं इसे लेकर जबरदस सियासत हो रही है लालो यादो की एक और बेटी के चुनावी मैदानमे उतरने से परिवारवात पर बयान-बाजी तेज हो गए है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना थे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम प्रिश्मा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रास्वाब तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों क चिंता नहीं हो सकती परिवार की चिंता उसे क्या करते खेकर अं उच्वान तर भारली को लाजु परीवार को घिरना सब्राज्वा दरी ना संब्दक रहें तो लगतार परिवार वाद के बारे में वह हैं Kenya ऑ नसना कि वा जिसका किन है परिवार वाद का मतलब है परिवार बाती परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुख्यमंत्री या बेटा बने का मुख्यमंत्री है और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे है इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है करणा लिधी हुए स्टालिंग देश में कई ज़दा और हमारे इंद मोदी जी एक चाय बनाने वाले ख्यान तरीजी में पैदा हुए आज देश परिवार्वा से चिड़ रहा है राजसाबा सामसद और आर्जेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है, तीस लाख रोजगार दे रहा है, उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है, किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें, हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है, आज बेटे के लिए वोट मंगने गए है, काहे ने परिवारवाद पे बूले, मुबंध हो गया परधान मंतरी जी का, इलेक्षोल पान पे कौन जवाब देगा, जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का, जानते हैं कितना बड़ा भरस्टा चार हैं, अगर देश की जंता ने कहीं ह इनको आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिस्सा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए, तो प्रधान मंतरी जेल में होंगे, नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे, ये बात कहती हुई नजर आ न सीधे तओर पर लालू और उनके पूरी परिवार प्रजनीति में थे, लेकिन अब उनकी एक और बेकी रोटी रोटी सारे भी राजनीति में इन्ट्री कर रही हो हैं, जिसको परिवार वासी सीधे ताओर बीजे पी जोड़ कर देख रही है, और तेजिस्वी यादों हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेत सिंग हमाई से तमाई से योगी इस वक्त जुड़ चुके हैं तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटियां जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनौ ले रहेंगी इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधानमंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिल्मिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बड़ा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेदी भी जो है वो बैक फुट पर इस मक्त नजर आ रही है अरपिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ यह वही मिसा भारती हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठल पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चुनावी राज्मिती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारण से इस मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालु यादो की एक और बेटी के चुनावी मैद मंतरी बना कि दूसरा बेटा हरे राम हरे राम करते है ँसको भी मंतरी बना दिया अब सीधे सिंगा पूर सी एक बेटी आ गेही है सीधे इंधे या कल्याम तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सीगापूर से चुनाव लड़ाने के लिए लालु जी ने उता तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हो से परदान मंतरी को भी आ करके बार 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 तेजस्वी को लाजु परिवार को गिरना परी टिए जुनाव प्रचार में आरे हैं तो के लिए था था है प्ली माही चंदसभा को शुरौथी वह परिवार्वाथ के हुमीद्वां से जो कि उनके उमीद्वार आप देख सकते हैं उनके कर्थ्नडी में कितना बारी आन्ति और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बढ़ा है सबसे जादा ठीके दिये जा नहीं कभी किसी के बेटा के या बेटी के एलेक्षिन लने पर कोई आपत्ति उठाई परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लि और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है करणा निधी ख्रेस टाले में देश में कई ज़दा पर है और हमारे इंद मोदी ये चाय बनारे वाले ख्यांतरीवी में पैदा हुए आज देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में MSP लागू करने की बात कर देंगो तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे, काही ने परिवार वाद पे बूल ले, मुबंध हो गया परधान मंतरी जी का, इलेक्षोल बाण पे कौन जवाब देगा, जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्ता चार का, जानते हैं खितना बड़ा भरस्ता अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंदन को, प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाज़ पाने था हैं जेल के अंदर बंदो तो राज़र सवा सांसद, आरज़री सुप्रीमो लालू के साथ यादो की बेटी, मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए, तो प्रधान मंतरी ज राजनीती में थे, एक बेटी ही राजनीती में थी, लेकिन अब उनकी एक और बेटी, रोणी अचार भी राजनीती में एंट्रे कर रहे हैं, जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है, और तेजिस्वी यादो हो गए, या मिसा भारती हो परिवार और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बीच में जो है, वो तकरार बढ़ती जा रही है, क्योंकि लगातार प्रधान मंतरी मोदी हो या फिर बीजेपी, परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है, और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई, कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है, वो इस पर फिर से लोग सबाचनाव लड़ेंगी, जिसमें से पहली एक बेटी जो है, रोहनी अचारे, वो भी अपना पोलिटिकल डेब्यू करने जा रही है, तो जाहिर सी बात है, अगर गलती से इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है, तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है, वो जेल में होंगे, तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है, क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परि परिवार बाद पर बयान बाजी तेज हो गई है, पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देगा, दूसरा बेटा हरे राम, हरे राम कृस्णा करता, उसको भी मंत्री बना दिया, अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है, सीधे, जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है, लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया, दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है, तब भी रासवाब है, तो इस दे हिल्स में लालू जी जी जेसे नेता जब तक रहेंगे, तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है, परिवार की चिंता, होसा हिए, पानी बात तेजशवी ने ऐसा पानी पिल आ जासे है ipad benefit, बारबार दिदेश बोलते रहे हैं और पहली चुनावी जंसभा का शुरुवाती वो परिवारवाद के उमिद्वार से करते हैं जो कि उनके उमिद्वार हैं तो आप देख सकते हैं उनके खत्नी और कर्दी में कितना भारी अंति और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से इसका जिकर कहते है कि परिवारवाद बहुत-बुड़ा है सबस्तों जादा ठीके उनके कभी किसी के बेटा के या बेटी के एलेक्शन और पर हुआ अपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो करना निधी करें स्टालिंग देश में कई जब पर है और हमारे उपें नरेंद मोदी ये चाय बनारे वाले थान तरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए ये देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख़ रहा है किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में बैटे के लिए बोट मंगने गये थे काहीनी परिवारवात पर पोले अगर देश की जमता ने कहीं हमें मौका दे भी या इंडिया गड़ बंदन को परधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाजपाने था हैं जेल के अंदर बंदो परधान मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आनी हाला कि बेहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लड़ाई च्छी हुई है परधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरी परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनीती में ट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक बहुत ही घुसे वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे। दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबा चुनाव ले रहेंगे जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वात हो किस तरीके से जो है व प्रधान मंत्री समें तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं ने कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण स आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता ठीके रोहे जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव से चनाव लड़ाने के लिए लालूजी ने उतार दिया गुस्री बेटी चुना हार जाती है तब भी राद सवाब तो इस बेस में लालु जी जैसे नेता जब-तक रहेंगे तब तक गरीम की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हुग सब पर्धान मंत्री को भी आखर के बारबार तेशैंब को लारु परिवार को गिरना पर रा-चुदधीं आरें तो लिखतार पडिवर वाद के बारे में वो बोस्के र All The steeds पर ही जनसभा कर शुडवातीं वह पडिवार व्वाद के उमिध्वार जो कि उनके उमिद्वार हैं तो आप देख सकते हैं उनके कर्फनी और कर्फनी में कितना भारी अंतर और इस बार लगतार जो है एंडी एक खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके लिए जा रहा है इनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन अन्ने पर प्रकभए उठाई प्रिवार वाद का मतलम है पार्टी परिवार के लिये है पार्टी का नेता परिवार परिवार होगा पिता हटे तो पत्दी बढ़ेंगे मुख्यमंत्री या बेटा बने का मुख्यमंत्री और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़गा पर है करणा निधी हुए स्टालिंग देश में कई ज़गा और हमारे इंपें नरिंद मोदी यह चाय बनारे वाले अध्यान करीजी में पैदा हुए आज देश करण नेता हुए यह देश परिवार्वा से चिर रहा है राज्यसाबा सांसद और राज्जेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंडिया अलाइंस को जर्णता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतरी समय सारे नेता जेल में हुए तो उनका बयान सामने आया उसमें कहरी कि अगर गलती से इंडिया अलाइंस को जर्णता ने मौका दे दिया तो ये भी याद रखना होगा प्रधान मंतरी को और सारे नेताओं को प्रधान मंतरी समय सारे नेता जेल में होंगे अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गड़ बंदन को प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भाजपाने था हैं जेल के अंदर बंदो तो राज़ेब सवा सांसद आरज़ेजी सुप्रीम लालू प्रसाद यादो की बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे, न से प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरा आनी है। मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना विस्ताद रहें रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधार मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबर जोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वाद किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रह पर आ रही है क्योंकि लगतार बीजेपी के तरफ से परिवार वाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से ही चुनावी लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चुनावी राजनिती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारण से इस मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालुयादो की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वा दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है सीधे जंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लडाने के लिए लालु जी ने उतार दिया जुसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रास्वाब तो इस देश में रहेंगे कि तब तक गरीब की चिंटा नहीं हो सकती है परिवार की क्या करते थेOne प्रावार प्रचार से लगतार परिवार वात के बारे मैं वह वृपरद रहे मं warnings पहली चुनावी जंसभा का शुरुडवाती वो परिवार बात के उमीद्वार से कर दो जो कि उनके उमीद्वार हैं, तो आप देख सकते हैं उनके खतनी और कर्दी में कितना भारी अंत्त हैं और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके लिए जा उन्ने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन लने पर हुआ अपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुख्यमंत्री या बेटा बने का मुख्यमंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं परिवार और यह कही ज़ और हमारे इंद मोदी ये चाय बनाने वाले खान दरीजी में पैदा हुए आज देश परिवारवा से चिर रहा है राजसवा सामसद और आरजेडी सुप्रीमो मिसा भारती ने एक विवादत बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया घट बंधन है 30 याख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आयए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में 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 अश्पी लागू करने की बात कर देनको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे, काहे ने परिवार वाद पे बूले, मुँ बंद हो गया परधान मंतरी जी का, इलेक्षोल बाण पे कौन जवाब देगा, जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का, जानते हैं कितना बड़ा पानेता हैं जेल के अंदर बंदो, तो राजव सवा सांसद, आर्जेडी सुप्रीमो लालु प्रसाद यादो के बेटी, मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम स प्रदान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अल्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालु परिवार और प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रदान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालु परिवार की दो बेटियां जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनौ ले रहेंगे इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधानमंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिल्मिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवात को ब परिवारवात पर बयानबाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बनाते हैं दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगा पूर्सी एक बेटी आ गई है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगा पूर से चुणाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी देस में लालु जी जैसे निता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंटा नहीं हो सकती है परिवार की चिंटा उसके कि फरजी दिग्री वाले किया कड़े तहा है कितना तो आले सब। हुआ अब है पामी ? प्परधान्मंत्री को बीड़कर का खंणात्तु केुपशोब। और पहली कि दूनावी जंतसभा का शिडवाती परजी ऑसअटेशकोब। जो कि उनके उमीदवार हैं तो आप देख सकते हैं उनके कर्थनी और कर्दी में कितना भारी अंति है और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे जादा ठीके दिये जा रहा है कभी किसी के बेटा के बेटी के रहने पर कोह अपत्र उठाई ऐसी cya ३रवार वाद का मतलब है पारटी करिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़गा पर है कर्णौ निधी हुए स्टालिंग देश में कई ज़ अपर और हमारे इंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले ख्यांतरीजी में पैदा हुए आज देश परिवारवा से चिड़ रहा है राजसाबा सामसद और आरजेडी सुप्रीमो मिसा भारती ने एक विवादत बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइमस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतरी से भी इंडिया अलाइमस को जनता ने मौका दे दिया हुआ इन्डिया घट बंधन ए तीज स्लाख रोजगार दे रहा हुआ उसमें उनको तुस्टी करन दिखरा है किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में मेंसमें में लागू करने की बात कर दें। उस्टी करन नजर आ रहा है जानते हैं खितना बड़ा बरस्टाचार हैं अगर देश की जंता ने कहीं हमें मौका देव या इंडिया गड़ बंदन को प्रधान मंत्री से लेकर के जितने भी भाजपाने था हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आरी हैं कि बिहार में आपको बता दे परिवारवार पर लडाई च्री हुई है प्रधान मंत्री सीधे तोर पर लालू और उनके पूरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनीती कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए हैं मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साध रहे हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचुनाओ ले रहेंगे जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पुलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वातों किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है क्योंकि लगतार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता क्युक्कि उनका करता था क्युक्य को इसको बेना दिया सीधे शिंगापूर से एक बेटी आ गए है सीधे है चनता काक ल्यान tends तो दूर sensor पता नहीं चलता है लेकिन सीधे शिंगापूर से देझटा लडाने के लिए लालु जी ने उतार इप शुसरी बेटी चुना हार जाती है तब ली रासवाब तो इस देस में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हो सकती है परिवार वाद के बारे में वो भूते रहे हैं और पहली चुनावी जंसभा कर शुरुवाती वह परिवार वाद के उमिद्वार से कर लेखें जो कि उनके उमीदवार है तो आप देख सकते हैं उनके कर्फनी और कर्फनी में कितना भारी अंतर है और इस बार लगतार जो है एंडी एक खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बुड़ा है सबसे ज्यादा ठीके दिये जा नहीं कहिसी के बेटा के या बेटी के लेक्षन अन्ने पर क Kas परिवारवात का मतलब है पार्टीं के लिए कि पार्टीं का नेता परिवार होगा पिता हटेंगे तो पत्नी बढ़ेंगे मुख्यमंत्री या बेटा बने का मुख्यमंत्री है और बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़गा पर है करणा लिधी हुए स्टालिंग है देश में कई ज़गा और हमारे इंपे नरेंद मोदी जी चाय बनारे वाले यह देश परिवारवा से चिर रहा है राज्यसाबा सामसाद और आरजेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंडिया अलाइंस को जन्यता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे तो उनका बयान सामने आए उसमें कहारी कि अगर गलती से इंडिया अलाइंस को जन्यता ने मौका दे दिया तो ये भी याद रखना होगा प्रदान मंतिरी को और सारे नेताओं को प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गडबंधन हैं ती सिलाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टि करण दिखरा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में एमस्प लागू करने की बात कर दर देंको तुष्टि करन नजर आ रहा है आज बैटे के लिए वोट मंगन अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गड़ बंदन को प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाजपाने था हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आनी हाला कि बेहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लड़ाई च्छी हुई है प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरी परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनीती में ट्रे कर रही है जिसको परिवार वा बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री मोधी हो या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबा चुनाव लड़ेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोधी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहेज़रा रएया आप साथ ये वही मिचा भारती हैं जो पातली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पातली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बैन रोणी अचारी भी चनावी राज्मिति में इस पर परिवार्वा पर करने से परिवार बेटी तरने के परिवार वात पर बयानादी तेज हो गई को अपने बेटा तो भीहार का उटमूक मंत्री बना गरती है उसको भी मंत्री बना दिए मैं और सीधे सिंगापूर्सी एक बेटी आ गई सुपर को चंता गयां तो दूर दूर तक पता नहीं चलता लेकिन सीधे सिंगापूर्से चुणा लडाने लाळाने के ले लावू ची ने उतार दिया कि देश में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हो सकती है परदान मंतरी को भी आकर के बार बार परिवार वाद के बारे में वह बोलते रहें और पहली चुनावी जंसभा के शुरुवाती वह परिवार वात के उमिद्वार से कर दे हैं जो कि उनके उमिद्वार हैं तो आप देख सकते हैं उनके कर्फनी और कर्फनी में कितना भारी अंतर है और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके दिये जा नहीं कभी किसी के बेटा के या बेटी के ऐक्षन उनने पर फॉब्यवार मतलम है पार्टी परिवार के लिए है लेगए पार्टी काहा होगा नेता परिवार होगा पटतनी बने करन botte कर दूद बने बने का मुक्तों मंतरे कि देश परिवारवा से चिड़ रहा है राजसाबा सामसद और आरजेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादत बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतरी समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंगों तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे पाहे ने परिवार वाद पर बोले है मुँ बंध हो गया प्रधान मंतरी जी का इलेक्ष्ण बांट पर कॉन जवाब देगा जब आते हूँ हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का जानते हैं कितना बड़ा परश्टा चार हैं अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गड़ बंधन को प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाज़पानेता हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरा आनी हाला कि बेहार में आपको बता दे परिवार वाद पर लड़ाई च्छी हुई है प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थी एक बेटी ही राजनीती में थी रोहित सिंग ओमाई से तमाई से योगी इस वक्त जुड़ चुके हैं रोहित सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अलपिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस बार फिर से लोग सबाच उनाओ लेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोनी अचारे प्रधान मंत्री नरेंद मोधी पर हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गठबंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता कि चुनावी मैदान मे उतरने से परिवारवाद पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्यूंकि उनका बेटा था तो बिहार का मंत्री बना दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगाप पूर से चुनाव लडाने के लिए लालु जी ने उतार दिया जुसरी बेटी चुनाव हर जाती है तब भी रास्वाब है पर डेस में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हो से ह fase करेंगे बार भार जी को लाजु परिवारार को घरना को सब्राठ्वय परचार में बॉल्ते में और पहली चुनावी जन्चभा कर शुरूत ही वह परिवार बाद कि उमिद्वार य crdokya देख नहीं कि कितरा भारी अंतििव और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके दिये जा उन्ने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन लने पर हुआ अपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं परिवार और यह कई ज़ और हमारे इंद मोदी ये चाय बनाने वाले खान दरीजी में पैदा हुए आज देश करण डेता हुए ये देश परिवारवा से चिड़ रहा है राज्यसाबा सामसद और आरजेडी सुप्रीमो मिसा भारती ने एक विवादत बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतरी समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे काहें ने परिवार वाद पे बूलें मुँ बंध हो गया प्रधान मंतरी जी का इलेक्षोल बान पे कौन जवाब देगा मिष्जा बाते हैं मरे सक्वार पे आरूफ हो habata लगाते हैं परश्ता चार का जानते हैं छितना बड़ा बड़का अगर देश की जनता ने कहीं हमिए मोका दे दिया इंडिया गड बंधन को प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाजपानेता है जेल के अंदर बंदो उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनके एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनीती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वास सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती ह होंगे इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे हैं रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जंता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष में देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवार वाद को जब होनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वातों किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रह पर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेदी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली और पुतर से ही चुनाावी राजमीती में इस पार आंट्री कर रही है वह सारवसे इस मैदान में है इसे लेकर जबरदस सियासत हो रही है लालु यादव की एक और बेटी के चुनावी मैदान मे उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रास्वाब बेस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता कंखे अथ फरजी दिग्री वाले किया करते थे कितना केश हुआ है फ्रोड है क्या पोले के सब फेकू सब आप वांए बद्धान मंत्री को भी आा करके बार परिवार वा सिरुद करना। थिर्शु को लाजुपरिवार को कि अलों प्रोफ मैं को लि anál है, मैं में तो प्रीकर्द रखान के माय और पहली चुनावी जूत्वाइं के म सनफा कर शुरुद कि वह जूत कोश्राविस की उमिद्वार今 से हैं कि परिवारवाद के लिए हैं पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़े की मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़ादा पर है करना लिधी हुए स्टाले में देश में कई ज़ादा पर है और हमारे इंद मोदी जी एक चाय बनाने वाले खान तरीजी में पैदा हुए आज देश करण डेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेन में होंगे प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गडबंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में एमस्पी लागू करने की बात कर देंगो तुस्टी करन नजर आ रहा है अज बैटे के लिए वोट मंगने गए थे पाहे ने परिवारवाद पे बूल लें परधान मंतरी जी का इलेक्ष्ण बाण पर कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा चार है अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंदन को प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाज़ पाने था हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आ नहीं हाला कि बेहार में आपको बता दे परिवार वाद पर लड़ाई ठ्ष्री हुई है प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पूरे परिवार पर निशाना साथ रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनीती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादो हो गए या मिसा भारती हो गए इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेत सिंग अमाई से तमाई से योगी इस वक्त जुड़ चुके हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटियां जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनौ ले रहेंगी इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधानमंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे उनकी बहन रोणी अचारी भी चुनावीर राजविती में इस पर एंट्री कर रही है वो सारण से इस मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालो यादो की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाज़ी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना दे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृस्णा करता है उस तो भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुणाओ लडने के लिलालू जी ने उतार दिया। दुसरी बेटी चुणाओ हार जाती है तबही राज़सवाब है। तो इस देश में लालू जी जी से नेता जब तक रहेंगे। तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है, परिवार की चिंता हो सकती है। हो कि अधाकर शुरुडवाती वू हाद की उमीद्वार से जो कि उनके उमीद्वार है। आप देख सकते हैं उनके कर्फनी और कर्भी में कि तना भारी अंतना है। और लगतार जो है एंडी एक खिमे से जिसका जिक्र कह से इखेते हैं कि परिवारवाद बहुत बढ़ा है। परिवार वाथ का मतलब है पार्टी परिवार के लिए हैं पार्टी का नेता परिवार का hopping होगा को पिता हटेंगे तो पत्दी बने के मुक्षमंतरी या बेका बने का मुक्षमंतरी ड़ो और अब बह Ride कि फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है करणा निधी हुए स्टालिंग है देश में कई ज़दा पर है और हमारे इंद मोदी यह चाय बनारे वाले तरीजी में पैदा हुए आज देश करण डेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे काहिने परिवारवाद पे पूल ले बंध हो गया प्रधान मंतिरी जी का इलेक्षोल बांट पे कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा च उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि घलती से अगर इंडिया और इंडिया आलाइंस को जनता ने मौचा दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधार मंत्री जेल में हूंगे नशर प्रधाद मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरारी है हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लड़ाई छ्री हुई है प्रधार मंत्री सीधे तोर पर लालू और उनके पूरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेट चुके हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसाभारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधार मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवार वाद को ज भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वाद किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नज़र आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नज़र आ रही है अर्पिता ठीके रोहित ज़रा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पु प्रासत हो रही है लालो यादो कि एक और बेटी के चुनावी मैदार में उतरने से परिवार वाद पर बयाद बाजी तेज हो गई है पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का मंत्री बना दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर शे एक बेटी आगई है सीधे तंता ककल्याम तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया जूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तबी राशमा कि देश मे लालुजी जैसे मेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंटा नहीं हो सकती है परिवार की चिंटा क्टेश ऑसका किस इपितल ऐसे बारबार एक यहां करते कितना केसु आई प्रॉऌ्ड रिंधों अ सब्सक्राण noon. मुअना इसा पॉई कुनावी चंधस्भार के भारे वह बोते रहे हैं तो प्राइवार्वाद के बारे में वह भूभु गुंद्वारु तूप ला crushing प्राद के उमिद्वार ने कभी किसी के बेटा के या बेटी के खु़े अपत्ती उठाई है हुआ पर भार बार का मतल्ब पार्टी परिवार केलिए है है एए फार्टी का नेता परिवार का होगा पीता हटेंगे तो पति बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़गा पर है करना लिधी हुआ स्टालिंग देश में कई ज़गा है और हमारे पे नरेंद मोदी जी चाय बनारे वाले तरीजी में पैदा ह यह देश परिवारवा से चिर रहा है जनता ने मौका दे दिया तो यह भी याद रखना होगा प्रदानमंत्री को और सारे नेताओं को प्रदानमंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बैटे के लिए वोट मंगने गये थे काहिने परिवारवाद पर पूले बंध हो गया परधान मंत्री जी का इलेक्ष्ण बांट पर कौन जवाब देगा जब आधे हो हमारे परिवार पर आरूप लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा चार अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे भिया इंडिया गट बंधन को परधान मंत्री से लेकर के जितने भी भाज़ पाने ता हैं जेल के अंदर बंदो तो राज़ब सभा सांसद आरज़ेडी सुप्रीम लालू परसाद यादो की बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंत्री जे अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारी भी राजनिती में ट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्स सीदे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादो हो गए या मिसा भारती हो गए इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना विसाद रहे रोहेत सिंग हमाई से तमाई सयोगी इस वक्त चुड़ चुड़ चुके हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसाभारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनाव लड़ेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे इनने पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोधी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समें तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चनावी राजमिती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारव से मैदान में हैं इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालु यादो कि एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवाब है तो इस बेस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक पानि से पिलाया कि पारधान मंत्री को भी आपर करने जो कि उनके उमीदवार है ऩो आप देख सकते हैं उनके कपनी और कर्दी में कितना भारी अंतर और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज्यादा ठीक है उन्हें कभी किसी के बेटा के या बेटी के एलेक्षिन अन्ने पर कोई आपत्ति उठाई परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़गा पर है करनवा निधी हुए स्टालिंग देश में कई यह दो पर है और हमारे इंपे नरिंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले ख्यान करीजी में पैदा हुए आज देश करें नेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंधन को प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाज़ पानेता है जेल के अंदर बंदो प्रधान मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरा नी हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लडाई च्री हुई है जिसको परिवार वाक्त सीधे तौर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादो हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंतरी के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेट सीधे तौर पर मिसा भारती बहुत ही घुसे वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाईंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतरी जेल में होंगे जी बिल्कुल अलपिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंतरी मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाच उनौल लेंगे इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधानमंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे उनकी बहन रोणी अचारी भी चुनावी राजविती में इस पर एंट्री कर रही है वो सारण से इस मैदान में हैं इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालू यादो की एक और बेटी की चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी दोने वाले को अपने बेटा क्यूकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंतरी बना दे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंतरी बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी इसा पानी पिलाए कि परधान मंतरी को भी आगर के बार बार तेस्पी को लाजु परिवार को गिरना कर आप रहे हैं दो लगतार परिवार्वात के बारे में वो पहले चुनावी जंदसभा कर शुरुआती वह परिवारवात के उमिद्वार से कर दें जो कि उनके उमिद्वार हैं। तो आप देख सकते हैं उनके कर्दनी और कर्दी में कितना भारी अंतर और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवात बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके दिये जा रहा है। परिवारवात का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा। तो पत्दी बढ़ेंगे मुख्यमंत्री या बेटा बने का मुख्यमंत्री है और बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है कर्णा निधी खुए स्टालिंग देश में कई ज़दा पर है और हमारे उन्पें नरिंद मोदी यह चाय बनारे एक विवादित बयान दिया है मिसा भार्ति ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होगे प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें मेंस एमस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे, काहे ने परिवार वाद पे बूले, मुँ बंध हो गया पर्धान मंतरी जी का, इलेक्षोल बान पे कौन जवाब देगा, जब आते हो हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का, जानते हैं कितना बड़ा भरस्ट यादो की बेटी, मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए, तो प्रधान मंतरी जेल में होंगे, नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे, ये बात कहती हुई नजरा आरी, हाला कि बेहार में आपको बता दे, परिवारवाद पर लडाई च्री हुई है, प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं, कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थी, लेकिन अब उनकी ए पर लालू परिवार और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बीच में जो है, वो तकरार बढ़ती जा रही है, क्योंकि लगातार प्रधान मंतरी मोदी हो या फिर बीजेपी, परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है, और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई, कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है, वो इस पर फिर से लोग सबाचनाओ लेंगी, जिसमें से पहली एक बेटी जो है, रोनी अचारे, वो भी अपना पोलिटिकल डेब्यू करने जा रही है, तो जाहिर स इसी बात है, निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वात हो किस तरीके से जो है, वो बढ़ावा दिया जा रहा है, आर जेडी में, और इसी को लेकर ऐसा लगता है, वो तिलमिलाहट जो है, वो साफ नजर आ रही है, जब मीसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रध जातार, बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है, और इसी कारण से आर जेडी भी जो है, वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है, अर्पिता से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है, पानी डोने वाले को अपने बेटा, क्योंकि उनका बेटा था, तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना थे, दूसरा बेटा हरे राम, हरे राम प्रिस्ना करता है, उसको भी मंत्री बना दिया, अब सीधे सिंगापूर से एक प्रणा औ लडाने के लिए, लालु जी ने उतार दिया, दूसरी बेटी चुना हर जाती है, तबी राज़सवाव में, वेस ने लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे, तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है, परिवार की चिंता हो दुकित कहा थे, तर दे अब कर अप्राइब के बारे में वोगते रहे हैं और पहली चुनावी जंसभा कर शुरुआती वह परिवार बाद के उमिद्वार से जो कि उनके उमिद्वार आप देख सकते हैं उनके कतनी और कदी में कितना भारी यह और इस बार लगतार जो है एंडी एक खेमे से और जिसका जिक्र कहते हूँक है कि परिफार वा सब से जाधिकसे को पिटो की करणे के बेटी aadu परिफार्वाद का मतलम हैं फार्टी परिफार ये हैं का कि फार्टी का नेता परिफार का होगा पिता हटें। तो पत्नी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री और बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दापर है करनवा लिधी ख्रेस टालिंग देश में कई ज़दापर है और हमारे इंपें नरेंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले सब्सक्राइब में पैदा हुए यह देश परिवार्वा से चिर रहा है राज्यसाबा सामसद और आरजेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंडिया अलाइंस को जन्रता ने मौका दे दिया तो तदान मंत प्रधान मंत्री को और सारे नेताओं को प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गहे थे परिवार वाद पर बंधन को प्रधान मंत्री से लेकर के जितने भी भाजपाने था हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आनी हाला कि बेहार में आपको बता दे प्रधान मंत्री सीधे तौर पर लालु और उनके पूरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे परिवारवात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबा चुनाव ले रहेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वात तो किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मिसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंतरी नरेंद मोधी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गठमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंतरी समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा रहा है और इसी कारण से आरजेदी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता ठीके रोहे जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना दे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम प्रिश्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवाब है तो इस बेस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक कि रासव तक प्रजवार वाद के बारे में वह बोगते रहें और पहली चुनावी जन सभा कर शुरृति तो परिवार वाद के उमिद्वार से वह जो कि उनके उमिद्वार है तो आप देख सकते हैं उनके कपनी और कर्दी में कितना भारी अंतर और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके दिये जा नहीं कभी किसी के बेटा के या बेटी के एलेक्शन अन्ने पर किता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री है और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़्यदा पर है कर्णा निधी हुए स्टालिंग है देश में कई ज़्यदा पर है और हमारे नरिंद सब्सक्राइब में पैदा हुए यह देश परिवार्वा से चिर रहा है राजसाबा सामसद और आरजेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अधर गलुपी से भी इंदिया अलाइंस को जड़ता ने मौका दे दिया तो तध प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे प्रधान मंत्री से लेकर के जितने भी भाजपाने था है जेल के अंदर बंद हो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरा आनी हाला कि बेहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लड़ाई च्छी हुई है प्रधान मंत्री सीधे तोर पर लालू और उनके पुरी परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ई राज़नीती में थे, एक बेटी ही राज़नीती में थी रोहेत सिंग ओमाई से तमाई स्योगी इस वक्त चुड़ चुके हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुसे वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सभा चुनाव लड़ेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे प्रधान मंत्री नरेंद मोधी पर हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गठमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहिजरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चनावी राजमिती में इस पार ए बेटा था तो प्यार का मंत्री बनाते हैं दूसरा बेटा हरे राम अरे राम करता है उसको मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर उपर रही विए यंचलता दो दूर दूर तक पता नहीं चलता लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालु जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तबी रासवाब तो इस बेस में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता उसे परिवार बात के उमिद्वार से और पहली चुनावी जनसभा के शुरूवाथी वो परिवार बात के उमिद्वार से करते हैं जो कि उनके उमीदवार हैं तो आप देख सकते हैं उनके कर्दनी और कर्दी में कितना भारी अंतर और इस बार लगतार जो है एंडी एक खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे जादा ठीके दिये जा रहा है उनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन रने पर कोई अपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दापर है करणा निधी ख्रेस डाले में देश में कई ज़दापर है और हमारे इंपें नरेंद मोदी यह चाय बनारे वाले ख्यांतरीजी में पैदा हुए आज देश करण डेता हुए यह देश प प्रदान मंत्री को और सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में एमस्टी लागू करने की बात कर देंगो तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे, काहे ने परिवार वाद पे बूले, मुँ बंद हो गया पर्धान मंतरी जी का, इलेक्षोल बान पे कौन जवाब देगा, जब आते हो हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का, जानते हैं कितना बड़ा भरस्ट यादो की बेटी, मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए, तो प्रधार मंतरी जेल में होंगे, नसर प्रधार मंतरी सारे नेता जेल में होंगे, ये बात कहती हुई नजर आरी, हाला कि बिहार में आपको बता दे, परिवार वाद पर लडाई च्री हुई है, प्रधार मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरे परिवार पर निशाना साद रहे हैं, कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थी, लेकिन अब उनकी एक पौर बेटी रोणी अचारे भी राजनीती में एंट्रे कर रही है, जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है, और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई, इस सब प्रधान मंतरियों के इन सरकार पर निशाना भिसाद रहे हैं, रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है, कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया, तो प्रधान मंतरी जेल में होंगे। और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई, कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है, वो इस पर फिर से लोग सबाच नौल लेंगी, जिसमें से पहली एक बेटी जो है, रोहनी अचारे, वो भी अपना पोलिटिकल डेब्यू क करने जा रही है, तो जाहिर सी बात है, निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वा तो किस तरीके से जो है, वो बढ़ावा दिया जा रहा है, आर जेडी में, और इसी को लेकर ऐसा लगता है, वो तिलमिलाहट जो है, वो साफ नजर आ रही है, जब मीसा भारती ने पल लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता से परिवारवाद पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को कि अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ ग अब लडाने के लिए लालु जी ने उतार दिया उसरी बेटी चुना हार जाती है तबी रास्वाब तो इस बेस में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हो सब हैए और परदान मंत्री को भी आकर परिवार वाद के बारे में वह बोलते रहे हैं और पहली चुनावी जनसभा का शुरुवाती वह परिवारवाद के उमीद्वार से कर दो जो कि उनके उमीद्वार आप देख सकते हैं उनके कपनी और कंदी में कितना भारी अंति और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज्यादा ठीक है उन्हें कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन लने पर कोई अपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं परिवार और यह कई ज़ और हमारे इंद मोदी ये चाय बनाने वाले ख्यान करीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए ये देश परिवारवा से चिड़ रहा है राजसवा सामसद और आरजेडी सुप्रीमो मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतरी से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया जो इंडिया गट बंधन है, तीस लाख रोजगार दे रहा है, उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है, किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें, हमें में एमस्पी लागू करने की बात कर दें को तुस्टी करन नजर आ रहा है, आज बेटे के लिए वोट मंगन जानते हैं कितना बड़ा बरश्टा चार है, अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंधन को, प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाज़पाने था हैं, जेल के अंदर बंदो तो राज़ेवस सवा सांसद, आरज़ेवस सुप्रीमो लालु के साद यादो के बेटी, मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइन्स को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए, तो प्रधान म मंतरी सारे नेता जेल में होंगे, ये बात कहती हुई नजरा आरी, हाला कि बेहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लडाई क्ष्री हुई है, प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालु और उनके पूरे परिवार पर निशाना साद रहे हैं, कि पहले उनके बेटे ही पर लालु परिवार और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बीच में वो तकरार बढ़ती जा रही है, को कि लगातार प्रधान मंतरी मोदी हों या फिर बीजे परिवारवात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटियां जो है वो इस पर फिर से लोग सबा चुनाओ लेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वात किस त परकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चनावी राज्मिती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारण से इस मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालु यादो की एक और बेटी के चनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेस हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवा में तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीब अब सुआ है पानी पनिते जिए नि ने इस फोला घंट सोनन अदे ऑने बार तक रूड़ा एक्रू दूसरी ने ड के बारे में वो बहुते रहें वह पहली जंसभा के शुरृमाती भीज मुज़ कर दो मिल्यबार से उलया है कि खतनी और कर दीम कितना भारी अंति और इस बार लगतार जो है एंडी ए खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बढ़ा है सबसे ज्यादा ठीक है उन्हें कभी किसी के बेटा के या बेटी के एलेक्षिन लने पर कोया अपत्ति उठाई परिवारवाद का मतलब है पार्टी प परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री है और बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे है इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है करनवा निधी हुए स्टालिंग देश में कई ज़दा पर है और हमारे परिवारवा से चिड़ रहा है राजसाबा सांसद और आरजेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंदिया अलाइंस को जर्णता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समें सारे नेता जेल में होंगे तो उनका बयान सामने आए उसमें कहरी कि अगर गलती से इंडिया अलाइंस को जर्णता ने मौका दे दिया तो ये भी याद रखना होगा प्रधान मंतिरी को और सारे नेता उनको प्रधान मंतिरी समें सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बन्धन है तीसलाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करंन बिखरा है किसानों की आय द्धनी करने कि हम बात करहें हमें मेनगी मेंगी लागू करने कि बात कर देंको तुस्टी करंन नज़र आrukt आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे परिवार वाद पे पूल लें परधान मंतरी जी का इलेक्ष्वल बाण पर कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूप लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा चार हैं अगर देश की ज पार्ति जिनको आफ सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिस्सा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवारवार पर लडाई च्री हुई है प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पूरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और ब और पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे। लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनाव लड़ेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वा तो किस आरजेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नज़र आ रही है जब मिसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंतरी नरेंद मोदी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटबंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चुनावी राजविती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारण से मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालु यादो कि एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज ह पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवा में तो इस बेस में ला परिवार वाद के बारे में वो बोलते रहे हैं और पहली चुनावी जंसभा के शुरुवाती वो परिवार वाद के उमिद्वार से करते हैं जो कि उनके उमिद्वार हैं तो आप देख सकते हैं उनके खत्नी और कर्दी में कितना भारी अंतर है और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवार वाद बहुत बड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके दिये जा रहा है कि देश में कई जब और हमारे रुपे नरेंद मोदी ये चाय बनारे वाले तरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए ये देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे काहिने परिवारवाद पे पूले बंध हो गया प्रधान मंतिरी जी का इलेक्षोल बांट पे कौन जवाब देगा जब आते हो हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा चार ह अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंधन को प्रधान मंतिरी से लेकर के जितने भी भाज़ पाने था हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंतिरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतिरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरारी है आपके बिहार में आपको बता दे परिवार्वार पर लडाइक श्री हुई है प्रधान मंतिरी सीधे तोर पर लालू और उनके पूरे परिवार पर निशाना साद रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनिती में थे, एक बेटी ही राजनिती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोनी अचारि भी राजनिती में ट्रे कर रही है जिसको पनिवार वाकत सीधे तौर पर BJP जोड कर तेख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेत सिंग हमाई से तमाई से योगे इस वक्त चुड़ चुके हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिल्कुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष में देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप घोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटियां जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनौ लड़ेंगी इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधानमंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे और रोणी अचारी भी चुनावी राजनिती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारव से मैदान में है इसे लेकर जबर्द सियासत हो रही है लालू यादो कि एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवा में तो इस बेस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीब आए अआ है ये सबड़े अश्यासमि ने आसा पानी फिलाया है कि परधान मंत्री को आए कर के बार भार तक वर को उप्रहुनों कि आ रहे हैं तो लगतार प्रिवारवात के बाड़े में वो बोलते रहे जा दिख सकते हैं उनके करदी और कितना भारी यंद्क है और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे जादा ठीकेट दिये जा उनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के एलेक्शन अनने पर कोई आपत्ति उठाई परिवारवाद का मतलब है पाटी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्ती बढ़ेगी मुक्ष्मंत्री या बेटा बने का मुक्ष्मंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़गा पर है करणा निधी हुए स्टालिंग देश में कई ज़गा पर है और हमारे इंपें नरेंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले कहां तरीजी में पैदा हुए आज देश परिवारवा से चिर रह मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में एमस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे पाहे ने परिवार वाद पे बूले है वह बंध हो गया प्रधान मंत्री जी का इलेक्षोल बान पे कौन जवाब देगा जब आते हो हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा द्यादो की बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये राजनिती में ट्री कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीदे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादो हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेट सीदे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस बार फिर से लोग सबाच उनाओ लेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वात किस जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मीसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंतरी नरेंद मोदी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटबंदन की सरकार बन जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मीसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पा पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बनाते है दूसरा बेटा हरे राम हरे राम प्रिश्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रास्वाब है तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक परिवारवाद के बारे में वह बोलते रहें और पहली चुनावी जंसभा कर शुरुडवाती वह परिवारवाद के उमिद्वार से जो कि उनके उमिद्वार है तो आप देख सकते हैं उनके खत्नी और कर्दी में कितना भारी अन्ति और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके तिये जा नहीं कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन लने पर हुए अपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलम है पार्टी परिवार के लिए हैं पार्टी का नेता परिवार का होगा पीता हटेंगे तो पत्ती बढ़ेंगी प्रेटा मंत्री या बेटा बने का मुक्स मंत्री है और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़ापर है करणवा लिधी है रेस्टालिंग है देश में कई ज़ापर है और हमारे इंद मोदी यह चाय बनारे वाले था दरीजी में पैदा हुए आज देश परिवारवा से चुड़ रहा है राजसाबा सामसद और आरजेडी सुप्रीमो मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो आग गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तूस्टी करन दिख रहा है किसानों की आय डुगनी करने की हम बात कर रहे हमें Peru है में मेस्पी लागू खरने की बात करने को तूस्टी करन नजरा रहा है आज बैटे के लिए वोट मंगने गaraaci परिवार वाद पर पूले अगर देश की जंता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंदन को परधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाजपाने था हैं जेल के अंदर बंदो परिवार वाद पर लड़ाई च्री हुई है प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पूरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनके एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनीती में एंट्रे कर रहे हैं जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहें। फिर बीजेपी परिवारवात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनौ ले रहेंगी जिसमें से पहली ए पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोधी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और नहीं मिसा भारती हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चनावी राजमिती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारण से इस मै से लूब से उसको भी मंतरी बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गये सीधे कि अम दूर्डूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लडाने के लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुना हार जाती है तब भी रासवाब तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हो सकती है कितना केश हुआ है तो परिवार वात के बारे में वह बोल्पे रहें हैं और पहली चुनावी जंदसभा का शुरुवाती ही वह परिवार वात के उम्मध्वार से कर लें जो कि उनके उमिद्वार हैं तो आप देख सकते हैं उनके कर्थनी और कर्दी में कितना भारी अंति है और इस बार लगतार जो है एंडी ए खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बड़ा है सबसे जादा ठीके दिये जा नहीं कभी किसी के बेटा के या बे परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री है और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है कर्णा निधी हुए स्टालिंग देश में कई ज़दा पर है और हमारे यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है राजसाबा सामसद और आरजेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंदिया अलाइंस को जर्यता ने मौका दे दिया तो तधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे काहिने परिवारवाद पे पूल ले बंध हो गया प्रधान मंतिरी जी का इलेक्षोल बांट पे कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा च उनका यह विवादित बயान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइन्स को जनदी मौका दिया और हम सप्ता में आए तो प्रधारमंत्री जेल में होंगे नसर प्रधारमंत्री सारे नेता जेल में हूंगे ये बात कैती हुई नजर आ रही हैं हाला कि बेहार में आपक राजनिती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादों हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भिसाद रहे रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुसे वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिल्कुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनौ ले रहेंगी इंदी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधानमंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे उनकी बेहन रोणी अचारी भी चुनावी राजविती में इस पर एंट्री कर रही है वो सारण से इस मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालो यादो की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाज़ी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया जुसरी बेटी चुना हार जाती है तब भी रासवाब ले बेस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हो सकती है पानी पिला या करते थे फर्जी दिग्री वाले क्या करते थे लगतार परिवार वाद के बारे में वो बोलते रहें और पहली चुनावी जंसभा कर शुरुवाथी वो परिवारवाद के उमिद्वार से करते हैं, जो कि उनके उमिद्वार हैं, तो आप देख सकते हैं उनके खत्नी और कर्दी में कितना भारी अंति हैं, और इस बार लगतार जो है NDA खेमे से, जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है, सबसे जादा ठीक के लिए है कि पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़ापर है करणा लिधी ख्रेस्टालिंग देश में कई ज़ापर है और हमारे इंपें नरेंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले कहां तरीजी में पैदा हुए आज देश के लेटा हुए यह देश परि प्रदान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए धुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में मस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे पाहिने परिवारवाद पे पूले पूबंध हो गया प्रधान मंत्री जी का इलेक्षोल बाण पे कौन जवाब देगा जब आते हो हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा चा उनको आप सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिस्सा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरारी हाला अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनिती में ट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादो हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाथ को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस बार फिर से लोग सभा चुनाव लड़ेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वा कि सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी बेहन रोणी अचारी भी चुनावी राजविती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारण से इस मैदान में हैं इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालु यादो की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बनाते है दूसरा बेटा हरे राम हरे राम प्रिश्ना करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रासवाब है तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीब पाई फ्रॉड है पानी इस पर तेजस्वीन ऐसा पानी पिला या ति परधान मंत्री को भी आ करके बार बार तेजस्वी को लाजु परिवार को गिरना पर राएं तो लगतार परिवार वाद के बारे में वह बोलते रहे तो पहली चुनाओ जन्सभा कर शुरुआती वह प और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से इसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे जादा ठीके दिये जा नहीं कभी किसी के बेटा के या बेटी के एलेक्शन अन्ने पर कोई आपत्ति उठाई परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़़ापर है करना निधी ख्वेस टाले में देश में कई जह दपर और हमारे इंपें नरिंद मोदी ये चाय बनारे वाले ख्यान तरीजी में पैदा हुए आज देश करें नेता हुए ये देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में एमस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे काहें ने परिवार वात पे पूल ले बंध हो गया प्रधान मंतिरी जी का इलेक्षोल बान पे कौन जवाब देगा जब आते हूँ हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं कितना बड़ा परस्टा अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गड़ बंदन को प्रधान मंतिरी से लेकर के जितने भी भाज़ पाने था हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंतिरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतिरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आ नहीं हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवार वाद पर लड़ाई छ्री हुई है प्रधान मंतिरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरी परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनीती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवा वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेत सिंग आमाई से तमाई से होगी इस वक्त जुड़ चुके हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जंता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थुरा व्यापक परिपेक्ष में देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस बार फिर से लोग सबाचनौ ले रहेंगी इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिल्मिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवात को ब चुनावीर राजनिती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारव से मैदान में हैं इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालुयादों की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रासवा में तो इस देश में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीब पाई फ्रोड है किया पोले का सब फेकू सब है पानी इस बरत तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया एकि परधान मंत्री को भी आ करके बार बार तेजस्वी को लाजु परिवार को घिरना करें तो लगतार परिवार वाद के बारे में वह बोलते रहें और पहली चुनाओ जन और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवार वाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके दिये जा ने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्शन लने पर खुए अपत्ति उठाई है परिवार वाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्ति बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं परिवार और यह कई यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है राजसवा सामसद और आरजेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंडिया अलाइंस को जन्रेता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे तो उनका बयान सामने आया है उसमें कि अगर गलती से इंडिया अलाइंस को जन्रेता ने मौका दे दिया तो ये भी याद रखना होगा प्रधान मंतिरी को और सारे नेताओं को प्रधान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में एमस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे काहें ने परिवार वात पे पूल ले बंध हो गया प्रधान मंतिरी जी का इलेक्षोल बान पे कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा भरस्टा च अंग हां कि गलती से अगर अलाइंज को जन्ता ने मौका दिया और हम सब ता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुए नजर आने हाला कि बिहार में आपको बतादे परिवार वाध पर लडाई च्री प्रदान मंतरी सीधे तौर पर लालू और उनके पुरे परिवार पर निशाणा ताध रहे हैं कि पहले उनके बेटे राजनीती में थे लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनिती में एंट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भिसाद रहे है रोहेत सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबा चुनाओ ले रहेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वात तो किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नज़र आ रही है जब मीसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंतरी नरेंद मोदी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गट मंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंतरी समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तोर पर नज़र आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा ब टोर ठाड़ा इस बार भी पाइतिलपुत्र से ही चुनावर लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारि भी चुनावीर राजमिंती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारण स्वे इस मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालू यादव की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वाद पर बयान बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना दे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम प्रिस्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है सीधे जंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालु जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रास्वा में तो इस देश में लालु जी तक वह स है तब तक गरीब की चिंदा नहीं हो सकते हैं ऍंपरीवार की चिंदा उसके और पहली चुनावी जंदसभा का शुरुवाती वो परिवारवात के उमिद्वार से कर दे, जो कि उनके उमिद्वार है, तो आप देख सकते हैं उनके कर्थनी और कर्दी में कितना भारी अन्ति और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से, जिसका जिकर कहते हैं कि परिव परिवारवात का मतलब है, पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का उप मुक्ष मंत्री और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है करनवा निधी ख्रेस टालें देश में कई ज़दा पर है और हमारे इंपे नरेंद मोदी ये चाय बनारे वाले ख्रेजी में पैदा हुए आज देश करनेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है राजसाबा सामसद और आरजेडी सुप्रीमो मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंटिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया यह देखना होगा प्रदान मंतरी को और सारे नेता उंको प्रदान मंतरि समें सारे नेता जेल में होगे जो इंडिया गट बंधन है, तीस लाख रोजगार दे रहा है, उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है, किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें, में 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 एमस्पी लागू करने की बात कर दें, तुस्टी करन नजर आ रहा है, आज बैटे के लिए वोट मंग लगाते हैं बरस्टा चार का, जानते हैं कितना बड़ा बरस्टा चार हैं, अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंधन को, प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाजपानेता हैं, जेल के अंदर बंदो, तो राज़र सवा सांसद, आरज़री सुप्रीम लालु पिसाद यादो के बेटी, मिसा भारती जिनको आफ सुन रहे थो, उनका ये विवादित बयान, मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए, तो प्रधार मंतरी जेल में होंगे, नसर प्रधार मंतरी सा ये नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरारी है हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लड़ाई च्री हुई है प्रधार मंत्री सीधे तौर पर लालू और उनके पूरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थ इस वक्त चुड़ चुड़ चुके हैं रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधार मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वातों किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही ह है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पातिल पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बेहन रोणी अचारी भी चनावी राजविती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारण से इस मैदान में है इसे लेकर जबरद सियासत हो रह दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कुष्णा करता है उस्कों भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवाब है तो इस देश में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीब कि चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता उसे प्रोड आपनी पिलाया कि परधान मंत्री को भी आखर कि बारबार ने आने हैं तो लगतार परिवार वात के बारे में वो बोलते रहें और पहली चुनावी जंसभा का शुरुवाती वो परिवारबात के उमिद्वार से करते हैं, जो कि उनके उमिद्वार हैं, तो आप देख सकते हैं उनके खर्थनी और कर्दी में कितना भारी अंति हैं, और इस बार लगतार जो है NDA खेमे से, जिसका जिकर कहते हैं कि परिवा परिवारबात का मतलब है, पार्टी परिवार के लिए है, पार्टी का नेता परिवार का होगा, पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बनेंगे मुक्ष मंत्री, और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है, इसे कहते हैं परिवार, और यह कई ज़दा पर है करना निधी ख्रेस टालिंग देश में कई ज़दा पर है और हमारे रुपे नरेंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले ख्यान तरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नज़र आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गये थे काहिनी परिवारवाद पर पूले बंध हो गया परधान मंतिरी जी का इलेक्ष्व बांट पर कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पर आरूप लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा चार अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे भिया इंडिया गट बंधन को परधान मंतिरी से लेकर के जितने भी भाज़ पाने ता हैं जेल के अंदर बंदो तो राज़ब सभा सांसद आरज़ेडी सुप्रीम लालू परसाद यादो की बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंत्री जे थे एक बेटी ही राज़निती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचार भी राज़निती में ट्रे कर रही हैं जिसको परिवार वाक्स सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर तेक रही है और तेजिस्वी यादो हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत जी बिल्कुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तक्रार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवारवाद को जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वाथ उकिस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नज़र आ रही है जब मीशा भारती ने पलटवार करते हुए तरफ से परिवारवात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता पर बयादबाजी तेज हो गई है पानी दोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंतरी बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंतरी बना दिया अब सीधे सिंगापूर्सी एक बेटी आ गई है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तब भी रासवाब है तो इस बेस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक प्रॉड है क्या पोलेगा सब फेकू सब है पानी इस बर्त तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया है कि परधान मंत्री को भी आखर के बार बार परिवार वाद के बारे में वह बोलते रहे हैं और पहली चुनाओ जंसभा कर शुरुडवाती वह परिवार वाद के उमिदवार जो कि उनके उमिदवार है तो आप देख सकते हैं उनके कर्फनी और कर्फनी में कितना भारी अंतर और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवार वाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीके लिए जाने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षे लन्य पर कोई आपद्ति उठाई ओलिए नहां परिवार वात का मतलब है पार्टी परिवार के लिए हैं चांपены का नेता फुर्त परिवार का होगा हुदہ हाथ पिता हटेंगे तो पत्दी मुक्ष मंत्री या बेटा बने मुक्ष मंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़गा पर है करणा निधी ख्रेस्टालिंग देश में कई ज़गा पर है और हमारे इंपें नरेंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले कहां तरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह दे जेडी सुप्रीमो मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतरी समेश सारे नेता जेल में होंगे प्रधान मंतरी समेश सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गटबंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करण दिख रहा है किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में मस्प लागू करने की बात कर देंगो तुस्टी करन नज़र आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गये थे पहेने परिवार वाथ पे पूले वह बंध हो गया प्रधान मंतरी जी का इलेक्ष्व बांट पर कौन जवाब देगा जब आते हैं वह हमारे परिवार पर आरूप लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा पानेता हैं जेल के अंदर बंदो तो राजब सवा सांसद आरजेडी सुप्रीमो लालु परसाद यादो की बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सबता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आरी हाला कि बेहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लडाई च्री हुई है प्रधान मंत्री सीधे तोर पर लालू और उनके पुरे परिवार राजनीती में थे एक बैटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी फॉर बैटी रोणिячार आज चारी भी राजन्टिお願いします कर रही है। और तेजिस्वी यादो हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेत सिंग ओमाई से तमाई सयोगी इस वक्त चुड़ चुके हैं तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबा चुनाव लेंगे इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधानमंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मु वो लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चुनावी राजमिती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारण से इस मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालु यादो की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवारवाद पर बयान बाजी पानी दोने वाले को अपने बेटा क्यूकि उनका बेटा था तो विहार का उत्मुक मंत्री बना दे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृस्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है सीधे जटनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुणाओ लडाने के लालुजी ने उतार दिया दुसरी बेटी चुणाओ हार जाती है तबी रासवFit इस बेस में हमाद जी जैसे निता तक तक रहेंगे तब तक गरीब सबस्क्राइब फोलर कि में प्राइब हो ते getting up all the परिवार वाद के बारे में वो बोलते रहें रहें, पहली चुनावी जंसभा के शिरुवाती वो परिवार वाद के उमीद्वार के उमीद्वार क Derby, आप देख सकते हैं उनके कतनी करती कितना भारी रही अन्ते हैं आर इस बार लगतार जो ओंडीयिये पृट्वारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है करना निधी हुए इस डाले में देश में कई ज़दा पर है और हमारे उपें नरेंद मोदी यह चाय बनारे वाले ख्यान तरीजी में पैदा हुए आज देश कर नेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को ज़दा ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेन में होंगे प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में एमस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे पाहे ने परिवार वाद पे बूले है वह बंध हो गया प्रधान मंत्री जी का इलेक्षोल बान पे कौन जवाब देगा जब आते हो हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्टा द्यादो की बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये राजनुति में ट्रे कर रही है जिसको पर्वार वागत सीदे तौर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादु हो गए या मिसा भारती हो गई सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहें रोहेट सिंग उमाई से तमाई सयोगी इस वक्त चुड़ चुके हैं रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुसे वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया अलाइंस को जंता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के बीच में तकरार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवारवाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस बार फिर से लोग सबाच उनाव लेंगे इंडी गटबंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा पर दिल पुत्र से ही चनावी लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चनावी राजमिती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारख से मैदान में है इसे लेकर जबरदस सियासत हो रही है लालू यादो की एक और बेटी के चनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयादबाजी तेज हो गई है पानी दोने वाले को अपने बेटा क्यूंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देगा दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रासवाब है तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीब प्रॉड है तो पानी इस वर्ट थे जस्वी ने ऐसा पनी पिला जैडि प्रधान मंत्री को नुक्न के अमिद्वार जो कि उनके उमीदवार हैं तो आप देख सकते हैं उनके कफ़नी और कर्दी में कितना भारी अंति है और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज्यादा ठीके दिये जा रहा है उनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन रने पर कोई अपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़ाद पर हैं करणा लिधी रेस टाले में देश में कई ज़ाद पर हैं और हमारे इंपें नरेंद मोदी ये एक चाय बनारे वाले ध्यां तरीजी में पैदा हुए आज देश करें लेता हुए ये दे परिवारवा से चिर रहा है राजसाबा सांसाद और आरजेडी सुप्रीमो मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे काहें ने परिवार वात पर बोले हैं मुझ बंध हो गया प्रधान मंतिरी जी का इलेक्षोल बान पर कौन जवाब देगा जब आते हूँ हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा पर दिया धार कि depending मिषा भारती जिन को आप सुन रहे थी उनका ये विवाधित बयान मिषा ने कहा कि घलती से अगर इंडियाया लाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरारी है हाला कि बहार में आपको बता देly, परिवार्वाद पर लडाई छतरी हुई है प्रधान मंत्री सीदे तॉर पर लालू और उनके पुरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं और मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे। परिवार की दो बेटिया जो है वो इस बार फिर से लोग सबाचनाव लड़ेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वा तो किस तरीके स जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मीसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोदी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटबंदन की सरकार ब प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तोर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कार प्राहती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारर से इस मैदान में हैं इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालुयादव की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवारवाद पर बयानबाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना थे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम क्रिश्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हार जाती है तबी रास्वाब तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों क जुदा यह चिंता नहीं हो सकती परिवार की चिंता और किया करते थे फर्जी वाले किया करते थे कितना के वाई फ्रॉड है क्या पोलेगा सब फेकू सब है आप पानी इस वरत तेजस्वी ने आशा पानी पिलाया एकि परधान मंत्री को भी आ आकर के बार बार प्र तेज जन्सभा का शुरुवाती वह परिवारवाद के उमीद्वार से कर लें, जो कि उनके उमीद्वार हैं, आप देख सकते हैं, उनके कथनी और कर्दी में कितना भारी अंति हैं, और इस बार लगतार जो है, एंडी ए खेमे से, जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत परिवारवाद का मतलब है, पार्टी परिवार के लिए है, पार्टी का नेता परिवार का होगा, पिता हटेंगे तो पत्नी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री, और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रही है, इसे कहते हैं परिवार, और यह क करनवा लिधी हुए स्टालिंग देश में कई यह दो पर है और हमारे इंद मोदी जी एक चाय बनाने वाले खान गरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह देश परिवारवा से चिर रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेन में होंगे प्रदान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गटबंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्ति करन दिख रहा है किसानों की आई डुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में एमस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्ति करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गये थे ताहिने परिवार वाद पे पूल ले परधान मंतरी जी का इलेक्षोल बाण पर कौन जवाब देगा जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्ता चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्ता चार है अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंदन को प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाज़ पाने था हैं जेल के अंदर बंदो प्रधान मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आ रही है प्रधान मंतरी सीधे त्वर पर लालू और उनके पुरी परिवार पर निशाना साध रहा है सब्रधान मंतरियों के इन सरकार पर निशाना भी साध रहेु निकिन हमाई सा नमाई से सयोगी इस वक्त उड़ चुड़ चुके हैं रोहेत सीधे तोर पर मिसाभारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में ये कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोधी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबर जोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वातों किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नज़र आ होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नज़र आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नज़र आ रही है अर्पिता क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का मंत्री बनाते है दूसरा बेटा हरे राम हरे राम प्रिश्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगाप पूर्से चुनाव लडाने के लिए लालु जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवाव तो इस देश में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हुआ नेली चिंतावि जनसभा के शुरूऩाती है जो कि उनके उमिदवार हैं आप देख सकते हैं उनके कर्दनी और करदी में कितना भारी अंति है और इस बार लगतार जो है एंडी एक खेमे से जिसका जिकर कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज़्यादा ठीक है उनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्शन लने पर खुए अपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पि प्रेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दापर है करना निधी है रेस्टालिंग है देश में कई ज़दापर है और हमारे इंपें मरेंद मोदी यह चाय बनारे वाले था दरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह देश परिवा अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है, तीस लाख रोजगार दे रहा है, उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है, किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें, हमें में एमस्पी लागू करने की बात कर दें को तुस्टी करन नजर आ रहा है, आज बेटे के लिए वोट मंगन लगाते हैं भरस्टाचार का, जानते हैं कितना बड़ा भरस्टाचार हैं, अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंधन को, प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाजपाने था है, जेल के अंदर बंदो, तो राजव सबास्तांसद, आरज़े प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे, ये बात कहते हुई नजर आ हैं, हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लडाई क्षडी होई है, प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके परिवारप निशाना साध रहे हैं, कि पहले उनके बेटे ही सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना विस्ताद रहे हैं रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अलपिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हों या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबर जोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वातों किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नज़र आ होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नज़र आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नज़र आ रही है ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चनावी राजमिती में इस पार इंट्री कर रही है वो सारव स्वे मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालू यादो की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बैयान बाजी तेश हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो विहार का मंतरी बना दूसरा बेटा हरे राम हरे राम प्रिस्णा करता है उसको भी मंतरी बना दिया अब सीधे सिंगा पूर से एक पेटी आ गई है सीधे जंक्थायां तो दोर दोर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगा पूर से चुनाऊ लोडाने के लिए लाजुजी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुना हार जाती है तब भी रासवाव है तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता उसकती है पर्जी दिगरी वाले ही क्या करते थे कितना केस हुआ है फ्रॉड है सब फेकू सब है पानी इसबार्ठ ते जस्वी ने ऐसा पानी पिला आप परद्दान मंत्री को भी आा और कि बार बार ते जस्वी को लाजू परीवार को घ्रना परेसे चुनाओ प्रक्षार में आरे हैं तो आप देख सकते हैं उनके कर्थनी और कर्दी में कितना भारी अंति है और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे जादा ठीके दिये जा रहा है अनने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन रने पर कोई अपत्ति उठाई है परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़दा पर है करणा निधी हुए स्टाले में देश में कई ज़दा पर है और हमारे इंपें नरिंद मोदी जी एक चाय बनाने वाले ख्यांतरीजी में पैदा हुए आज देश परिवारवा से चिर र मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे तो उनका बयान सामने आए उसमें कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो ये भी याद रखना होगा प्रदान मंतिरी को और सारे नेताओं को प्रदान मंतिरी समेश सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिखरा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में अमस्पी लागू करने की बात कर देनकों तुस्टी करन नजर आ रहे है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे, काही ने परिवार वाद पे बूले, मुँ बंध हो गया परधान मंतरी जी का, इलेक्षोल बान पे कौन जवाब देगा, जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का, जानते हैं खितना बड़ा भरस्ट द्यादों के बेटी, मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए, तो प्रधान मंतरी जेल में होंगे, नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंग लेकिन अब उनकी एक और बेटी, रोणी अचारे भी राजनिती में एंट्रे कर रही है, जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है, और तेजिस्वी यादों हो गए, या मिसा भारती हो गई, इस सब प्रधान मंतरीों के इन सरकार पर निशा जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोरा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए, तो लालू परिवार और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बीच में जो है, वो तकरार बढ़ती जा रही है, क्योंकि लगातार प्रधान मंतरी मोदी हों या फिर बीजेपी, परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है, और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई, कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है, वो इस पर फिर से लोग सबाचनौ ले रहेंगी, जिसमें से पहली एक बेटी जो है, रोनी जब मिसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोदी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है, तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है, वो जेल में होंगे, तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बॉकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है, क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है, और इसी कारण से आरजेडी भी जो है, वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है, अर्पिता. पर सियासत हो रही है, लालुयादों की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवारवाद पर बयान बाजी तेज हो गई है. पानी दोने वाले को अपने बेटा, क्योंकि उनका बेटा था, तो बिहार का उत्मुक मंत्री बनाते है, दूसरा बेटा हरे राम, हरे राम कृष्णा करता है, उसको भी मंत्री बना दिया, अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है, सीधे, चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है, लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालु जी ने उतार दिया, दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है, तब भी रासवा में, तो इस देस में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे, तब तक गरीबों की चिंता नहीं ह जाइए, पानी इस बरत तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया है, ती परधान मंत्री को भी आ करके बार बार तेजस्वी को लाजु परिवार को घिरना करें। परिवारवाद के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे कि मुख्यमंत्री या बेटा बने का मुख्यमंत्री और बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़ापर है करना निधी हुए स्टालिंग देशने कई ज़ापर है और हमारे इंद मोदी यह चाय बनारे वाले थांतरीवी में पैदा हुए आज देश क रिवारवा से चिड़ रहा है वियाद रखना होगा प्रधानमंत्री को और सारे नेता उंको प्रधानमंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है, 30 लाख रोजगार दे रहा है, उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है, किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हैं, हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है, आज बैटे के लिए वोट मंगने गए थे, काहे ने परिवारवाद पे बूल है, मुबंध हो गया परधान मंतरी जी का, इलेक्षोल बाण पे कौन जवाब देगा, जब आते हैं हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का, जानते हैं खितना बड़ा भरस्टा चार हैं, अगर देश की जंता ने कहीं ह हमें मौका दे दिया, इंडिया गट बंदन को, परधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाज़ पानेता हैं, जेल के अंदर बंदो। प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरी परिवार पर निशाना साध रहे हैं, कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे, एक बेटी ही राजनीती में थी, लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनीती में एंट्रे कर रही हैं, जिसको पर परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भिसाद रहे हैं रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष पे देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटियां जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचुनाव लड़ेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे इनने पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोधी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो ये कहीं न कहीं एक तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती है जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी पाठली पुत्र से ही चनाव लड़ रही है उनकी बहन रोणी अचारी भी चनावी राजमिती में इस पार एंट्री कर रही है वो सार्स इस मैदान में हैं इस से लेकर जबर्दत सियासत हो रही है लालु यादाउ कि strictly कि चुनावी मैदान में उतरने से परिवार बात पर बयामजित तेस हो गई पानि ढोने वाले को अपने बेटा, क्युकि उनका बेटा था तो बिहार का उठमुख मंतरी बनाती, दूसरा बेटा हरे राम, हरे राम पिश्वना करता है उसको भी मंतरी बना दिया अब सीधे सिंगापूर सी एक बेटी आ गही है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया उसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रासवा में तो इस देस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक कि ये वाई फ्राऊड है आपो ले गए सब खेकू सब्या पानी परत्र तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया है कि परधान मंत्री को भी आकर के बार बार तेजस्वी को लाजु परिवार को घिरना परी नाव प्रकार, जो नहीं परिवार वाद के बारे में वह बोलते रहे ह परिवारवाद के उमीद्वार से कर लें, जो इनके उमीद्वार हैं इसक आप देख सकते हैं उनके कर्दनी और कर्दी में कितना भारी अनतिया अगा और इस बार लगतार जो है NDA खेमे से जिसका जिए कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्शन उन्ने पर कोई आपत्ती उठाई परिवारवात का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्ष मंत्री या बेटा बने का मुक्ष मंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रहे हैं इसे कहते हैं और यह कई ज़गा पर है करनवा निधी हुए स्टालिंग देश में कई यह दो पर है और हमारे इंपे नरिंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले ख्यान तरीजी में पैदा हुए आज देश करें नेता हुए यह देश परिवारवा से चिड़ रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे तो उनका बयान सामने आए उसमें कहारी कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो ये भी याद रखना होगा प्रदान मंतिरी को और सारे नेताओं को प्रदान मंतिर समेश सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आय बुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे पाहेने परिवारवाद पे पूले पूबंध हो गया प्रधान मंत्री जी का इलेक्षोल बाण पे कौन जवाब देगा जब आते हैं वह हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस्ट द्यादों के बेटी मिसा भारती जिनको आफ सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे नसर प्रधान मंत्री सारे नेता जेल में होंगे य बेटी ही राजनिती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोणी अचारे भी राजनिती में ट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इ कि देखे तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहल वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वाद किस तरीके से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है आर जेडी में और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिलमिलाहट जो है वो साफ नजर आ रह रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवार वाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भार्ती है जो पाठली प्यासत हो रही है लालू यादो कि एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वाद पर बयाद बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना दे दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृष्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाओ हर जाती है तब भी रासवाब है तो इस बेस में लालू जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक कि अधर को फ्रॉड जी साब्राइब प्रॉड ने तो अ McMông दूर जेख लाइए तो पड़िवार वत शिरुडवधी वह पड़िवार वात के उमीध्वार से ब्सक्राइब देख सकते हैं परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा कि पिता हटेंगे तो पत्दी बढेंगे मुक्ष मंत्री आप बेटा बने का मुक्ष मंत्री और बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही इसे कहते हैं और कि कर्णालिधी को फ्रेस्ट आलें देश में कई जब और हमारे इंद मोधी ये चाय बनारे वाले छीए हां करीवी पैदा प्रिमो मिसा भार्ती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भार्ती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतरी समय सारे नेता जेल में होंगे उनका बयान सामने आया उसमें कहरी कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइन्स को जनता ने मौका दे दिया तो ये भी याद रखना होगा प्रधानमंत्री को और सारे नेताओं को प्रधानमंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंगों तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे पाहे ने परिवारवाद पे बूले है वो बंध हो गया प्रधानमंत्री जी का इलेक्षोल बांट पे कौन जवाब देगा जब आते हो हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा पानेता हैं जेल के अंदर बंदो तो राजब सवा सांसद आरज़ेडी सुप्रीमो लालु परसाद यादो की बेटी मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे उनका ये विवादित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दिया और हम सबता म हैं आए तो प्रधार मंतरी जेल में होंगे नसर प्रधार मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजर आरी हाला कि बेहार में आपको बता दें परिवारवार पर लड़ाई ठ्री हुई है प्रधान मंत्री सीधे तोर पर लालू और उनके पुरी परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे, एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और बेटी रोहनी अचारे भी राजनीती में ट्रे कर रही है जिसको परिवार वाक्त सीधे तोर पर बीजेपी जोड़ कर देख रही है और तेजिस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुसे वाले अंदाज में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे जी बिल्कुल अलपिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष में देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है कोकि लगातार प्रधान मंत्री मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वाद को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस बार फिर से लोग सबाच उनौल लेंगी इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे उनकी बहन रोणी अचारी भी चुनावीर राजविती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारण से इस मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालू यादो की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे चंता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लोडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया है दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तबी रासवाब है तो इस देस में तब तक गरीबोनाइब परिवार ब्हु सब्सक्राइब करते हैं और पहली चुनावी जंसभा कर शुरुआती वह परिवारवाद के उमिद्वार से करते हैं, जो कि उनके उमिद्वार हैं, आप देख सकते हैं उनके कफनी और कर्दी में कितना भारी अंति हैं, और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से, जिसका जिकर कहते हैं कि परिवा में कभी किसी के बेटा के या बेटी पर कोई आपति उठाई है, परिवार वाद का मतलं है, पार्टी परिवार के लिए है, पार्टी का अन cleansing परिवार का होगा, पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुस्ष मंत्री या बेटा बने मुक्ष मंत्री, और बेटा बने ड говорит इसे कहते हैं और यह कई ज़दापर है करना निधी रेस टाले में देश में कई ज़दापर है और हमारे इंद मोदी यह चाय बनारे वाले ख्यांद गरीजी में पैदा हुए आज देश करें डेता हुए यह देश परिवारवा से चिर रहा है मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइम्स को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे प्रधान मंतिर समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में एमस्पी लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे काहिने परिवार वाद पे बूले है वह बंध हो गया पर्धान मंत्री जी का इलेक्ष्ण बान पे कौन जवाब देगा जब आते हूँ हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं परस्टा चार का जानते हैं खितना बड़ा परस् दून रहेते हैं उनका इस विवाधित बयान मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंड्या आलांस को जनताने ओक्राधा ने मौका दिया और हम सबस्ता में आये तो प्रधार मंत्री जेल में होंगे न से प्रधार मंत्री सारे नेता जेल में होंगे यह बात कहते हुए नजरारी है हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवारवार पर लडाई च्री हुई है प्रधान मंत्री सीधे तोर पर लालू और उनके पुरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं कि पहले उनके बेटे ही राजनीती में थे एक बेटी ही राजनीती में थी लेकिन अब उनकी एक और बे और मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदास में कह रही है कि अगर इंडिया एलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंत्री जेल में होंगे। परिवार की दो बेटिया जो है वो इस बार फिर से लोग सबाच उनाव लड़ेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वा तो किस तरीक से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिल्मिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मीसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोदी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटबंदन की सरका बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बड़े नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं न कहीं एक तिल्मिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आर जेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अर्पिता ठीके रोहित जरा रही है आप साथ ये वही मिसा भारती हैं जो पाठली पुत्र से चनाव लड़ चुकी दो बार हार का सामना भी उनको करना पड़ा है इस बार भी अरिवार वाद पर बयाद बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्यूकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना देए दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृस्णा करता है उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर से एक बेटी अब दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाओ लडाने के लिए लालु जी ने उतार दिया जुसरी बेटी चुनाओ हर जाती है तबी रास्वाब तो इस बेस में लालु जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं सकति परिवार की चिंता उसके गां agora करेजका है कितना के आाई अजुत ज Ahí इन डी पंडरी प्लायों दूसाल ये daily मतरी को भी मतरी आकर के बार बारी परिवार को घृटन अनुरी को वह कर ना क्यों है ने करते हैं तू लगतार के बारे में बोस वैने और पहली चुनावी जनसभा कर शुरुपाथी वह परिवारवात के उमिद्वार से कर लेक्ड़ जो कि उंके उमिद्वार यहां तो है तो अब देख सकते हैं कि खतनी और कंदी में कितना भारी अंति और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बुड़ा है सबसे ज्यादा ठीके अन्ने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन रहने पर हुए अपत्ति उठाई परिवारवाद का हैं कि मुख्यमंत्री या बेटा बने का मुख्यमंत्री है और अब बहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं और यह कई ज़दापर है करणा लिधी हुए स्टालिंग देश में कई ज़दापर है और हमारे इंद मोदी जी एक चाय बनारे वाले ख्यान दरीवी मे पैदा हुए यह देश परिवार्वा से चिर रहा है राजसवा सामसद और आरजेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जन्रता ने मौका दे दिया तो तदान मंतिर समय सारे नेता ज कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जन्रता ने मौका दे दिया तो यह भी याद रखना होगा प्रधान मंत्री को और सारे नेताओं को प्रधान मंत्री समय सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है 30 लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे खाहे ने परिवार वात पे पूले बंध हो गया प्रधान मंत्री जी का इलेक्षोल पान पे कौन जवाब देगा जब आते हूँ हमारे परिवार पे आरूफ लगाते हैं भरस्टा चार का जानते हैं कितना बड़ा भरस्टा चा उनको आफ सुन रहे तो उनका यह विवादित बयान मिसा आने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइंस को जन्ता ने मौकर दिया और हम सफ्कता में आं तो प्रधान मंत्री जैल में होंगे नसर प्रधान मंतरी सारे नेता जेल में होंगे ये बात कहती हुई नजरा आ नहीं हाला कि बिहार में आपको बता दे परिवारवाद पर लडाई च्री हुई है प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पुरे परिवार पर निशाना साध रहे हैं और तेजस्वी यादव हो गए या मिसा भारती हो गई इस सब प्रधान मंतरी के इन सरकार पर निशाना भी साध रहे हैं रोहेट सीधे तोर पर मिसा भारती बहुत ही घुस्से वाले अंदाज में कह रहे हैं कि अगर इंडिया एलाईंस को जनता ने मौका दे दिया तो प्रधान मंतरी जेल में होंगे जी बिलकुल अर्पिता और इसको थोड़ा व्यापक परिपेक्ष में देखिए तो लालू परिवार और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बीच में जो है वो तकरार बढ़ती जा रही है को कि लगातार प्रधान मंतरी मोदी हो या फिर बीजेपी परिवार वात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचुनाओ लेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है रोहनी अचारे वो भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू करने जा रही है तो जाहिर सी बात है निशाने पर लालू परिवार है कि परिवार वात किस से जो है वो बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी को लेकर ऐसा लगता है वो तिल्मिलाहट जो है वो साफ नजर आ रही है जब मीसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोधी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटबंदन की सरका बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे तो यह कहीं ने कहीं एक तिल्मिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवात को बरा मुद्दा बनाया जा रहा उनकी बहन रोणी अचारी भी चुनावीर राजविती में इस पार एंट्री कर रही है वो सारव से इस मैदान में है इसे लेकर जबर्दस सियासत हो रही है लालू यादो की एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवार वात पर बयान बाजी तेज हो गई है सीधे सिंगापूर से एक बेटी आ गई है सीधे जनता का कल्यान तो दूर दूर तक पता नहीं चलता है लेकिन सीधे सिंगापूर से चुनाव लडाने के लिए लालू जी ने उतार दिया दूसरी बेटी चुनाव हार जाती है तब भी रास्वाब तो इस देस में लालू दूसरी जी जैसे नेता जब तक रहेंगे तब तक गरीबों की चिंता नहीं हो सकती है परिवार की चिंता हुआ करते थे कितना के सुआइब फ्रॉड है क्या पोले का सब फेकू सब है पानी इस बर्त तेजस्वी ने ऐसा पानी पिलाया है कि पर्धान मंत्री को भी आकर के परिवार को गिरना प्रचार में आरे हैं तो लगतार परिवार वाद के बारे में वह बोलते रहे हैं और पहली चुनावी जंसभा कर शुरुडवाती वह परिवार वाद के उमिद्वार से कर दो जो कि उनके उमिद्वार है तो आप देख सकते हैं उनके करतनी और कर्दी म कितना भारी अंति है और इस बार लगतार जो है एंडिये खेमे से जिसका जिक्र कहते हैं कि परिवारवाद बहुत बढ़ा है सबसे जादा ठीके जाने कभी किसी के बेटा के या बेटी के लेक्षिन लने पर कोई अपत्ति उठाई परिवारवाद का मतलब है पार्टी परिवार के लिए है पार्टी का नेता परिवार का होगा पिता हटेंगे तो पत्दी बढ़ेंगे मुक्षमंत्री या बेटा बने का मुक्षमंत्री और अब बेहनों की फॉज बढ़ती जा रही है इसे कहते हैं परिवार और यह कई ज़ यह देश परिवारवा से चड़ रहा है राजसाबा सामसद और आरजेडी सुप्रीमों मिसा भारती ने एक विवादित बयान दिया है मिसा भारती ने कहा कि अगर गलती से भी इंडिया अलाइंस को जनता ने मौका दे दिया तो परधान मंतरी को और सारे नेता जेल में होंगे जो इंडिया गट बंधन है, 30 लाख रोजगार दे रहा है, उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है, किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंगों तुस्टी करन नजर आ रहा है, आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे, का बड़ा बरश्टा चारे है, अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंधन को, प्रधान मंतरी से लेकर के जितने भी भाजपाने था है, जेल के अंदर बंदो तो राज़र सवा सांसद, आरज़री सुप्रीमो लालू के साथ यादो के बेटी, मिसा भारती जिनको आप सुन रहे थे, उनका ये विवादित बयान, मिसा ने कहा कि गलती से अगर इंडिया अलाइन्स को जनता ने मौका दिया और हम सब्ता में आए, तो प्रधान मंतरी धजयर में होंगे, ना सरule प्रधान मंतरी, सारे नेता जेल में होंगे, ये बात कहती हुई नजर आ रहे हैं, आपको बता दे परिवारवार पर लड़ाई-10 हुई है, प्रधान मंतरी सीधे तोर पर लालू और उनके पूरी परिवार पनिशाना साध रहे हैं, कि पहले उन मिसा भारती हो गई, इस सब प्रधान मंत्रियों के इन सरकार पर निशाना भी साथ रहे। परिवारवात को जबरदस तरीके से मुद्दा बना रही है और खासकर अभी दो दिन पहले जिस तरीके से बाधिकारी क्रूप गोशना कर दी गई, कि लालू परिवार की दो बेटिया जो है वो इस पर फिर से लोग सबाचनौ ले रहेंगी जिसमें से पहली एक बेटी जो है वो साफ नजर आ रही है जब मिसा भारती ने पलटवार करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोधी पर ही हमला बोल दिया और कहा कि अगर गलती से इंडी गटमंदन की सरकार बन जाती है तो प्रधान मंत्री समेथ तमाम बीजेपी के बले नेता जो है वो जेल में होंगे त तिलमिलाहट और बौकलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है क्योंकि लगातार बीजेपी के तरफ से परिवारवाद को बरा मुद्दा बनाया जा रहा है और इसी कारण से आरजेडी भी जो है वो बैक फुट पर इस वक्त नजर आ रही है अरपिता हो रही है लालो यादो कि एक और बेटी के चुनावी मैदान में उतरने से परिवारवाद पर बयाद बाजी तेज हो गई है पानी डोने वाले को अपने बेटा क्योंकि उनका बेटा था तो बिहार का उत्मुक मंत्री बना दूसरा बेटा हरे राम हरे राम कृस्णा करता ह उसको भी मंत्री बना दिया अब सीधे सिंगापूर्सी एक बेटी आ गई है सीधे